जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील रोशन स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education arena में। दोस्तों आज हम फाइनल डिस्कस करने वाले हैं bpsc के कंप्लीट सिलेबस पे, ठीक है। उसमें bpsc के कंप्लीट सिलेबस पे एमसीक्यू रिवीजन होगा दोस्तों, जिसमें आपके 250 प्लस क्वेश्चंस होने वाले हैं और ये दो सेट में चलेगा दोस्तों, ठीक है। एक ही वीडियो के अंदर दो सेट रहेंगे, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में 130 क्वेश्चन और पार्ट टू में 130 क्वेश्चन होंगे आपके सामने। और वाकई दोस्तों ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पूरे क्वेश्चंस हैं। इसको अगर आपने एक बार रिवीजन कायदे से कर लिया ना तो आपका बहुत ही बेहतरीन रिवीजन होगा और आपका पेपर बहुत ही बेहतरीन जाने वाला है इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन पार्ट वन में हमारे 130 क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, ठीक है। तो 130 क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है दोस्तों, in which year Indian Education Commission recommended that physical education training be promoted in the interest of the youth by the encouragement of native games. भारतीय शिक्षा आयोग ने किस वर्ष सिफारिश की थी कि युवाओं के हित में स्थानीय खेलों को ध्यान में रखते हुए शारीरिक प्रशिक्षण को बढ़ावा दिया जाना चाहिए? तो क्या होगा इसका सही जवाब दोस्तों? तो इसका सही जवाब होगा option two is the correct answer, ठीक है। अट्ठारह सौ बयासी में, अट्ठारह सौ बयासी, option two is the correct answer. फटाफट से चलेंगे, लेट नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा आपके सामने, when was the Rajasthan State Sports Council formed? Rajasthan State Sports Council का गठन कब हुआ था दोस्तों? क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने, क्या होगा इसका सही जवाब? Option two is the correct answer. 1957 में आपका राजस्थान स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन है question number three, in which teaching methods students are given an opportunity to perform their own time? किस शिक्षण विधि में विद्यार्थी को अपने अनुसार प्रदर्शन करने का अवसर दिया जाता है? Imitation method, demonstration method, at will at will method, command method. अनुसरण विधि, प्रदर्शन विधि, स्वेच्छा विधि या फिर आदेश विधि। इनमें से किस मेथड के सामने विद्यार्थी को अपने अनुसार प्रदर्शन करने का अवसर दिया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो सही आंसर होगा वो होगा option three is the correct answer, ठीक है। तीसरा, स्वेच्छा विधि के अनुसार, एट will method, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे यहाँ पर, independent India first ever national physical efficiency drive came into existence. स्वतंत्र भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय शारीरिक दक्षता अभियान कब अस्तित्व में आया दोस्तों? क्वेश्चन नंबर फोर, क्या होगा सही जवाब? Option four is the correct answer, that is 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में दोस्तों, 1959 में जो था स्वतंत्र भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय शारीरिक दक्षता अभियान अस्तित्व में उन्नीस सौ उनसठ में आया। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है the first step of planning is, planning का पहला चरण क्या है?
लक्षित समूह की पहचान, लक्ष्यों का निर्धारण, संसाधन को जुटाना या सुविधाओं का प्रावधान। तो सही जवाब क्या होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का? Option two is the correct answer, लक्ष्यों का निर्धारण, determination of goals, the first step of planning. Planning का पहला चरण होगा लक्ष्यों का निर्धारण। क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन आपके सामने है। What word yoga is derived from, yoga शब्द कहाँ से व्युत्पन्न हुआ? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जवाब होगा option three is the correct answer, that is युज। ठीक है, yoga word is deceived from या डिराइव्ड फ्रॉम युज, युज शब्द से, युज, युज धातु से लिया गया है। ठीक है, संस्कृत की एक, अ, संस्कृत शब्द की युज धातु से आपका लिया गया शब्द है ये योगा। सातवां क्वेश्चन है, which of these asanas in suggested for relief from lordosis. निम्न में कौन सा आसन अग्रकुब्जता के कारण सुझाया जाता है? लॉर्डोसिस के लिए कौन सा आसन किया जाता है दोस्तों? Question number seven, correct answer is halasana. Lordosis, lordosis deformisis, deformity से बचने के लिए हलासन उपयुक्त एक आसन होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट और nine, the events of power lifting are. Power lifting प्रतियोगिता की प्रतिस्पर्धाएँ हैं, इनमें से कौन-कौन सी पावर लिफ्टिंग की प्रतिस्पर्धाएँ हैं दोस्तों? तो आठवां क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा फोर्थ आपका, squat, bench press and deadlift. ठीक है, स्क्वाट, बेंच प्रेस और डेडलिफ्ट जो आपकी पावर लिफ्टिंग की प्रतिस्पर्धाएँ हैं। ठीक है, फिर लैकरेशन इज अ, लैकरेशन क्या है? तो लैकरेशन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, लैकरेशन क्या है? Option one is the correct answer, irregular cut on skin, त्वचा का इरेगुलर कटना लैकरेशन कहलाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने, the women sports festival was first introduced in India. Bharat में पहला महिला खेल उत्सव पहली बार कब मनाया गया? तो कब मनाया गया? Option four is the correct answer, उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत का, भारत, अ, में महिला खेल उत्सव पहली बार मनाया गया। Eleven question, who is the first swimmer in India qualify for the Olympics? Swimming में भारत से ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले तैराक कौन थे दोस्तों? तो वो थे आपके, अ, सजान प्रकाश। ठीक है, सजान प्रकाश जी जो थे वो थे, अ, स्विमिंग में भारत में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले स्विमर थे दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number twelve and thirteen, the ability of a person to change direction while moving at और नियर फुल स्पीड is called. किसी व्यक्ति की दिशा व गति बदलने की क्षमता जब वह अपनी पूर्ण गति या उसके समकक्ष, समकक्ष हो को क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसको हम कहते हैं चपलता यानी कि एजिलिटी। ठीक है, which of the following test is not use to measure muscular endurance. निम्नलिखित में से कौन सा टेस्ट मांसपेशी सहन शक्ति को मापने के काम में नहीं आता है दोस्तों? तो वो कौन सा होगा आपका? ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्टीन का option three is the correct answer, distance walk. Okay, distance walk.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14 और 15, select the correct four key concepts of developing group dynamics in sports. खेलों में ग्रुप डायनेमिक्स के विकास की उचित चार प्रमुख अवधारणाओं का चयन करें। तो वो चार प्रमुख अवधारणाएँ कौन सी होंगी दोस्तों? वो होंगी हमारी forming, storming, conforming and performing, ठीक है। यही इनका सीक्वेंस होगा, forming, storming, conforming and performing. गठन, आक्रामक रूप, अनुरूपण और प्रदर्शन। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ चलेंगे तो पंद्रहवां question, sports authority of India was formed in the year. भारतीय खेल प्राधिकरण का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो वो हुआ था आपका दोस्तों 1984 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16 और 17, 16 और 17वां क्वेश्चन आपके सामने। द कैंप क्राफ्ट्स इन्वॉल्व्स, शिविर शिल्प में समाहित है। क्या समाहित है दोस्तों? तो शिविर शिल्प में आपका समाहित हो जाएगा मानसिक कौशल, ठीक है, मेंटल स्किल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the balance diet, एक संतुलित आहार कैसे बनता है? तो क्या होगा इसका सही जवाब? क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही आंसर होगा option 1 is the correct answer, consist of all essential element, सभी आवश्यक खाद्य पदार्थों को मिलाकर आपका बैलेंस डाइट बनता है, ठीक है। जैसे का, का, carbon carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals, है ना, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट है question number 18, who is the first India Indian women to carry national flag in summer Olympics. Summer Olympic में भारतीय ध्वजवाहक चला बनाने वाली पहली या बनने वाली पहली महिला कौन थी दोस्तों? तो वो पहली महिला थी हमारी कौन? वो थी हमारी पीटी उषा जी, ठीक है, PT Usha. According to the five factors model, which component personally is associated with irritability, nervousness and emotional instability. पांच घटक मॉडल के आधार पर व्यक्तित्व का कौन सा घटक चिड़चिड़ापन, घबराहट और भावनात्मक अस्थिरता से जुड़ा है? तो वो होगा आपका दोस्तों न्यूरो न्यूरोटिस्म, न्यूरोटिज्म बोलते हैं जिसको, मनोविक्षुब्धता, न्यूरोटिज्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 20, 21, the long term effect on exercise of cardiovascular system is. दीर्घकालीन व्यायाम का हृदय प्रणाली पर पड़ने वाला प्रभाव क्या होगा दोस्तों? तो वो होगा सारे के सारे होंगे ये आपके, ठीक है। आपका कार्डियक हाइपोट्रॉफी भी होगा, इंक्रीज स्ट्रोक वॉल्यूम भी होगा और इंक्रीज नंबर ऑफ कैपिलरीज भी होगा। Which of the following does not include the principle of sports training. निम्न में से किस खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत में शामिल नहीं किया जा सकता? किसे खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत में शामिल नहीं किया जा सकता इन चारों में से? तो वो होगा दोस्तों आपका इकोनॉमी एंड मूवमेंट, कोई खेल प्रशिक्षण सिद्धांत में आपका शामिल नहीं होगा। बाकी आपका progression of load, और साइक्लिसिटी ऑफ ट्रेनिंग और कंटिन्यूटी, ये तीनों ही चीज़ें आपकी ट्रेनिंग से इंक्लूड होंगी, उसके प्रिंसिपल से इंक्लूडेड होंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने। The main objective of recreational activity is to pass the time, to do some extra work, to enjoy and have fun activity और to do something which is not done yet. मनोरंजनात्मक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य क्या होता है दोस्तों? तो वो होता है आपका गतिविधि में आनंद लें और मज़ा करें, ठीक है, to enjoy and have fun in activity. अगला क्वेश्चन है आपके सामने question number 23, 24, the most important factor in organisation of recreation is. एक मनोरंजन के संगठन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या होगा? तो जो एक मनोरंजन के संगठन में जो सबसे महत्वपूर्ण कारक होगा दोस्तों वो होगा उसकी सुविधाएँ, ठीक है। अब क्या-क्या फैसिलिटीज़ वहाँ प्रोवाइड हो रही हैं, तो वो सबसे इंपॉर्टेंट कारण होगा हमारा, फैक्टर होगा। Question number 24, if 17 teams are participating then how many matches will be played in the first round of knockout tournament. एक नॉकआउट टूर्नामेंट प्रतियोगिता में जहां 17 टीमें हिस्सा ले रही हैं, वहां पहले राउंड में कितने मैच खेले जाएंगे दोस्तों? तो कितने मैच खेले जाएंगे वहां पर? वहां पर खेले जाएंगे आपके, अ, एक मैचेस खेले जाएंगे। एक सेकेंड, कितने मैच खेले जाएंगे? क्वेश्चन नंबर 24 है ना। और एक नॉकआउट प्रतियोगिता में जहां 17 टीमें हिस्सा ले रही हों, पहले राउंड में कितने मैच खेले जाएंगे? तो पहले राउंड में एक ही मैच खेला जाएगा दोस्तों। क्लियर हुआ? 17 टीमें अगर भाग ले रही हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा question number 25, what is the एनो-, anorexia nervosa. Anorexia nervosa क्या है दोस्तों? एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या है? एनोरेक्सिया नर्वोसा एक खाने का विकार है दोस्तों, ईटिंग डिसऑर्डर है। Okay, which of the asana as following is beneficial in reducing obesity. मोटापा को कम करने के लिए कौन सा आसन सहायक होता है दोस्तों? तो वो आपका कौन सा आसन सहायक होता है? वो आपका वज्रासन सहाय सहायता करता है इन चारों ऑप्शन में से, ठीक है। वज्रासन मोटापे को कम करने के लिए सहायक होता है आसन। नेक्स्ट है question number 27, which of the following is balancing factor in human. मानव शरीर में संतुलन बनाने का कार्य निम्न में से कौन करता है दोस्तों? तो वो कौन करता है? वो करता है हमारा कान, सॉरी, वेस्टिब्युलर रीजन जो होता है वो हमारा क्या करता है? बैलेंस बनाने का कार्य करता है मानव शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने। 28वां क्वेश्चन आपसे कह रहा है which of the following is a motor educability test. निम्नलिखित में से कौन सा एक मोटर एजुकेबिलिटी टेस्ट या परीक्षण है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर क्या होगा इसमें से? Motor educability test, JCR test, IOWA test, Harper test और फिशरमैन टेस्ट। इसमें से एक ऑप्शन चुनने को कह रहा है, बट इसमें से इसके दो दो तो होने चाहिए, ठीक है। एक आपका ये जे सी आर हो गया, एक आपका यहाँ पर हो गया, ठीक है। चलो इसको अभी इस क्वेश्चन को कंटिन्यू नहीं करेंगे क्योंकि इसका एकदम एग्जैक्ट आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In which year did the Olympic Committee banned the use of performance enhancing drugs? Olympic committee ने किस वर्ष में प्रदर्शन में सुधार लाने वाली मादक पदार्थ यानी ड्रग्स को प्रतिबंधित किया था दोस्तों? तो जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 29 का सही आंसर क्या होगा? तो वो होगा option 3 is the correct answer, 1967। Important question है आपके ड्रग्स। देखो दोस्तों, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। जैसे जैसे क्वेश्चन आपके सामने आएंगे आपको लगेगा कि पूरा का पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है। सिलेबस से ही ये क्वेश्चन पेपर आपका बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने, तीसरा question, which of the following controls in the heart rate, breathing and blood pressure? श्वसन क्रिया, हृदय गति व रक्तचाप को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है दोस्तों? तो कौन नियंत्रित करता है? वो नियंत्रित करता है हमारा मेडुला ऑब्लोंगेटा दोस्तों, ठीक है। मेडुला ऑब्लोंगेटा जो होता है वो हृदय गति, रक्तचाप और श्वसन क्रिया तीनों को ही कंट्रोल करता है, उसको नियंत्रित करने का काम करता है। अगला क्वेश्चन है, circuit training is an effective method for developing. Circuit training निम्न में से किसे विकसित करने का एक प्रभावी तरीका है दोस्तों? तो वो एक प्रभावी तरीका है सर्किट ट्रेनिंग शक्ति सहनशीलता को विकसित करने का, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को विकसित करने का सर्किट ट्रेनिंग एक प्रभावी तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the three, the, the three agitos in Paralympic symbols reflects. Most important question, Paralympic प्रतीक के तीन एजिटोस क्या दर्शाते हैं दोस्तों? क्या दर्शाते हैं? तो वो दर्शाते हैं आपके sports in motion, spirit in motion को, ठीक है, भावना में गति को दर्शाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने दोस्तों, what is the aim and objective of yoga education? यौगिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो यौगिक शिक्षा का उद्देश्य क्या होगा आपका? तो यौगिक शिक्षा का जो उद्देश्य होना चाहिए वो सारे के सारे ही होंगे आपके, ठीक है। छात्र को अच्छे स्वास्थ्य के लिए सक्षम बनाना, मानसिक स्वच्छता का अभ्यास कराना और भावनात्मक स्थिरता को बनाने के लिए प्रेरित करना, ये यौगिक शिक्षा का उद्देश्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recreation movement in India was started by. Bharat में मनोरंजन आंदोलन के जनक कौन माने जाते हैं दोस्तों? तो वो माने जाते हैं आपके, ओके, वो माने जाते हैं जी डी सोंधी, ठीक है। जी डी सोंधी मनोरंजनात्मक आंदोलन के जनक माने जाते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 है आपके सामने और 36, 35 कह रहा है cardio respiratory endurance is also known as. Cardio respiratory सहनशीलता को किस तरह जाना जाता है दोस्तों? Question number 35 most important question क्या होगा इसका सही जवाब? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों एरोबिक फिटनेस के रूप में जाना जाता है इसको, कार्डियो, कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को, ठीक है। Next question, who is the father of recreation in the world? World में पूछ लिया, संसार में मनोरंजन के जनक कौन है दोस्तों? तो संसार में जो मनोरंजन के जनक होंगे वो जोसेफ ली होंगे, ठीक है। कौन होंगे? Joseph Lee. Okay, next question पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 है आपके सामने, which is the smallest bone in the human body? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो दोस्तों वो कौन सी होगी?
मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होगी? स्टेपीज होगी या स्टेप्स होगी, ठीक है। Next question number thirty eight, which of the following is against the principle of organisation, निम्न में से क्या संगठन के सिद्धांत के विरुद्ध है? तो संगठन के संविधान के विरुद्ध इसमें से क्या होगा दोस्तों? वो होगा आपका ओवरलैपिंग ऑफ अथॉरिटीज़, ठीक है। अतिव्यापी प्राधिकरण जो होगा उस आपके संगठन के संविधान के विरुद्ध होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, question number thirty thirty nine, which one of the following is not a benefit of exercise, निम्नलिखित में कौन सा व्यायाम से होने वाला फ़ायदा नहीं है दोस्तों? तो वो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चिंता में सुधार करता है, ठीक है। ये आपका कोई बेनिफिट ऑफ एक्सरसाइज नहीं है, बाकी आपका इम्प्रूव मूड हो गया, इम्प्रूव सेल्फ कॉन्फिडेंस हो गया, इम्प्रूव फ्लेक्सिबिलिटी, ये आपके क्या हो जाएंगे, एक्सरसाइज से फ़ायदे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number forty, ATP is stored in, ATP कहाँ संग्रहित होता है? तो एटीपी आपका संग्रहित कहाँ होता है? लीवर में, मसल में, नर्व में या टिश्यू में? एटीपी स्टोर्ड इन विच, क्या हो सकता है इसका सही जवाब? मसल्स, मांसपेशियों में। चलिए मेरे अकॉर्डिंग तो मांसपेशियों में, ठीक है। अगर कोई डाउट होगा तो इसको कमेंट करके इसको आप अपना क्लियर कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। थोड़ा सा डाउट है मुझे ऑप्शंस के हिसाब से। Early classical theory of play known as surplus energy theory was discovered by, खेल का प्रारंभिक शास्त्रीय सिद्धांत जिसे अधिशेष ऊर्जा सिद्धांत के रूप में जाना जाता है उसकी खोज की थी किसने की थी दोस्तों? तो उसकी खोज की थी आपकी शिलर व स्पेंसर ने की थी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, ठीक। खेल का प्रारंभिक शास्त्रीय सिद्धांत जिसे अधिशेष ऊर्जा सिद्धांत के रूप में जाना जाता है उसकी खोज जो की थी वो की थी आपकी शिलर व स्पेंसर ने दोस्तों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आपके सामने, what is the most important factor when looking for camping spot, शिविर स्थल के चयन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है दोस्तों? तो शिविर स्थल के चयन में जो सबसे महत्वपूर्ण कारक होगा वो होगा आपका स्थान, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है लोकेशन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है आपके सामने, चिन, चिमनया एंड आदि आर नेम्स ऑफ, चिन, चिन्मय आदि नाम है वो किसके हैं दोस्तों? Question number forty three, most important question, question number forty three का, ये आपकी मुद्राएं हैं दोस्तों, मुद्रा में आती हैं, ठीक है, ये तीनों ही क्या है, मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, utility and changes are the basic principles of, उपयोगिता तथा परिवर्तन किसके मूलभूत सिद्धांत है दोस्तों? तो उपयोगिता तथा परिवर्तन आपके व्यवहारवाद के सिद्धांत है, प्रैग्मेटिज्म के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव आपके सामने दोस्तों, what is human anatomy, मानव शरीर रचना विज्ञान क्या है दोस्तों? तो मानव शरीर रचना विज्ञान क्या है? मानव शरीर रचना विज्ञान है मानव शरीर की संरचना का अध्ययन करना। Human anatomy is the study of the structure of human body. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स आपके सामने दोस्तों, which one of the following is not a technique of supervision, निम्नलिखित में कौन सी पर्यवेक्षण की तकनीक नहीं है दोस्तों? तो इसमें से पर्यवेक्षण की जो तकनीक नहीं होगी वो होगी एकत्रित होना, ठीक है। बाकी ये तीनों के तीनों ही आपकी पर्यवेक्षण की टेक्निक होंगी, भेंट होगा, सम्मेलन होगा, कार्यशाला होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन आपके सामने, the the bracketing Of research study based on the teachers decision of what include exclude known as. शोध अध्ययन का सीमांकन जिसमें शोधकर्ता निर्णय लेता है कि क्या शामिल किया जाए तथा क्या बाहर रखा जाए, वह क्या कहलाता है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 47 का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका डीलिमिटेशन, हटबंदी, ठीक है, डीलिमिटेशंस होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 और 49, the best yogasana for strengthening the back muscles. शरीर के पृष्ठ भाग की मांसपेशियों को ताकत देने के लिए उपयुक्त आसन कौन सा है दोस्तों? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका शलभासन, ठीक है, शलभासन। और next question, from the following identify the describe variables. निम्नलिखित में से असतत चर की पहचान करें। तो क्या होगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब होगा आपका डिप्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने है दोस्तों। Who is known as the father of Asian Games? Asian Games के पिता को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा आपका जी डी सोंधी, ठीक है, father of Asian Games G D Sondhi. Next question, which of the following method of teaching will encourage indirect learning? निम्नलिखित में से शिक्षण की कौन सी विधि अप्रत्यक्ष अधिगम को प्रोत्साहित करती है दोस्तों? तो वो होगी आपकी कोलैबोरेटिव कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स जो होंगे, सहयोगात्मक परियोजनाएं जो होंगी वो आपकी शिक्षण शिक्षण प्रत्यक्ष अधिगम को प्रोत्साहित करती हैं। शिक्षण की जो विधि होती है उसको अप्रत्यक्ष अधिगम को प्रोत्साहित करने का काम करती है दोस्तों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52 आपके सामने है, एम्स ऑफ स्पोर्ट्स ट्रेनिंग। खेल प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है दोस्तों? खेल प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका होगा gaining of top form in competition. प्रतियोगिता के समय टॉप फॉर्म हासिल करना ही आपका खेल प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन है question number 53, 15 teams are participating in double knockout tournament. If one team wins will wins the tournament without losing a single match, what will be the total number of matches in the tournament? एक डबल नॉकआउट प्रतियोगिता में 15 टीमें भाग ले रही हैं, यदि कोई टीम बिना एक भी मैच हारे प्रतियोगिता जीत जाती तो कितने मैच होंगे दोस्तों? तो कितने मैच होंगे इसमें? इसमें टोटल मैच होंगे आपके 29 दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 54 आपके सामने, when was the sports authority sports authority of India was formed? भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई दोस्तों? तो कब हुई वो आपकी 25 जनवरी को, एक डेट है 25 जनवरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55 और आपके सामने है, एन एंग्जाइटी डिसऑर्डर is, दुश्चिंता एक प्रकार का विकार है। कैसा विकार है? तो वह विकार है दोस्तों एक अत्यधिक एक अत्यधिक या उत्तेजित अवस्था जिसमें अंशिका, अनिश्चितता और भय की भावना होती है। एन एक्सरसाइज और aroused state characterized by the feeling of apprehension, uncertainty and fear. Okay, next question number 56 है आपके सामने दोस्तों, the statements given are, statements दिए उसके आधार पर तीन कथन दिए गए हैं दोस्तों। 20 जुलाई 2000 कथन एक है, 20 जुलाई 2001 को आईओसी ने ओलंपिक ध्येय वाक्य में परिवर्तन की स्वीकृति दी। कथन दो, फ्रेंच संस्करण में वर्तमान ध्येय वाक्य प्लट विटे प्लस विटे प्लस हॉट प्लस फोर्ट और एनसेम्बल है। कथन तीन, मूल ध्येय वाक्य कॉबर्टिन द्वारा निर्मित किया गया था। सही विकल्प चुनना है दोस्तों, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 56, इसमें जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा आपका पहला वाला, केवल एक और दो सही हैं। इसमें केवल फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट सही है, आपकी थर्ड स्टेटमेंट इसमें आपकी रॉन्ग है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 है आपके सामने, वो who is the father of physical education in India? Bharat में शारीरिक शिक्षा के जनक कौन थे दोस्तों? तो कौन थे भारत में शारीरिक शिक्षा के जनक? तो वो थे हैरी क्रोबक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58 आपके सामने, who said sound sound mind in a sound body? स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग रहता है, ये किसने कहा था दोस्तों? तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी डिस्कॉर्ड्स है, फिर आपका रूसो है, एरिस्टोटल है और प्लेटो है। अब देखो इसमें दोनों आंसर दे रखे हैं, एरिस्टोटल भी दे रखे हैं, प्लेटो भी दे रखे हैं। अब ये बिहार क्या बोलते हैं, बिहार के ऊपर डिपेंड करता है, बिहार बोर्ड के ऊपर कि वो प्लेटो को लेता है कि एरिस्टोटल को ले, लेता है, ठीक है। अगर ये दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन दे रहा है तो आप उसके साथ चले जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, three model path to appreciate the spirits are. आत्म की सराहना के लिए आदर्श मार्ग है। आत्म आत्मा की सराहना के लिए एक आदर्श मार्ग क्या होगा दोस्तों? तो उसके लिए एक आदर्श मार्ग होगा ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग, ठीक है। ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग एक आदर्श एक आदर्श है आत्मा की सराहना के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी आपके सामने, while scoring in matches through M S Excel symbol sigma E used. M S Excel के माध्यम से एक मैच में स्कोरिंग के लिए सिग्मा प्रतीक का उपयोग का कारण है। इसका क्या कारण है जो हम सिग्मा सिंबल का यूज़ करते हैं? क्यों करते हैं? क्योंकि एक पंक्ति के अंकों के योग होती, योग हेतु, ठीक है, योग हेतु। Sum of a row numbers, row में जो नंबर्स होते हैं उनको जोड़ने के लिए सिग्मा सिंबल का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 61 है आपके सामने, for effective administration of physical education teachers must possess. प्रभावी प्रशासन के लिए शारीरिक शिक्षक के पास होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 61 का क्या होगा सही आंसर? तो इसका सही आंसर होगा तकनीकी ज्ञान और कौशल, ये दोनों ही चीज़ें होनी चाहिए एक प्रभावी प्रशासन के लिए शारीरिक शिक्षक के पास, ठीक है। The therapy of psycho analysis was developed by, मनोविश्लेषण की चिकित्सा किसके द्वारा विकसित की गई थी दोस्तों? मनोविश्लेषण की जो चिकित्सा थी वो किसके द्वारा विकसित की गई थी? सिगमंड फ्रायड के द्वारा विकसित की गई थी, ठीक है। Next, okay, next question number 63 आपके सामने है, which is an ancient science that harmo harmonizes the body mind and spirit. क्या एक प्राचीन विज्ञान है जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा में सामंजस्य स्थापित करता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 63, क्या स्थाप कौन करता है? योग। योग एक प्राचीन विज्ञान है जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा में सामंजस्य स्थापित करता है। What type of motivation is not applicable young children? निम्नलिखित में कौन से भी प्रेरणा का प्रकार बच्चों पर लागू नहीं होता है दोस्तों? तो बच्चों पर जो प्रेरणा का आकार प्रकार लागू नहीं होता है वो होता है आंतरिक प्रेरणा, ठीक है। इंट्रिंसिक जो मोटिवेशन होता है वो यंग चिल्ड्रंस पे लागू नहीं होता। बाकी एक्सट्रिंसिक हो गया, अचीवमेंट, मोटिवेशन, नन ऑफ, ये दोनों जो होते हैं ये आपके लागू होते हैं यंग चिल्ड्रंस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65 आपके सामने, the vitamin responsible for the absorption of iron is, iron का अवशोषण कौन सी विटामिन करवाता है दोस्तों? तो वो करवाता है आपका विटामिन सी दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है calisthenic exercise are done, calisthenic व्यायाम किया जाता है, कैलिस्थेनिक व्यायाम जो किया जाता है वो किया जाता है विथ ओन बॉडी वेट पे, ठीक है, अपने शरीर के वजन के साथ कैलिस्थेनिक व्यायाम किया जाता है, जैसे आपका एरोबिक्स हो गया जिसमें म्यूजिक का प्रयोग वगैरह हम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 67, कह रहा है स्टेटमेंट्स दे रखी है यहाँ पर, तीन स्टेटमेंट्स है, उसको क्लियर करना है। पहला स्टेटमेंट्स है बास्केटबॉल रिंग का व्यास 16 इंच होता है, बास्केटबॉल खेल नौ नियम से संचालित होते हैं, बास्केटबॉल में केंद्रीय वृत्त जो होता है 1.80 की त्रिज्या का अंकन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 67 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो वो होगा आपका पहला, केवल कथन एक और दो सही होगा दोस्तों, ठीक है, तो पहला और दूसरा सही होगा। ओके, यहाँ <clears throat> इस चीज़ को ध्यान रखना है, पहला और तीसरा सही होगा, सॉरी दूसरा बोल दिया मैंने, 1.80 तो बास्केटबॉल का रेडियस होता ही है, ठीक है, इसमें दूसरा वाला गलत होगा, बाकी पहला और तीसरा सही होगा, दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 68 आपके सामने है, सेम स्टेटमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। एक खिलाड़ी मैच द करना, मैच ऑफ द फॉलोइंग है, एक खिलाड़ी शक्ति विकास में उपयोगी निम्न को सुमेलित सुमेलित कीजिए दोस्तों, इसे मैच करना है तो फटाफट से बताएंगे इसका मैच क्या होगा। आइसोटोनिक व्यायाम की बात करेंगे तो आइसोटोनिक व्यायाम में इसका जो होगा वो होगा आपका तीसरा वाला, एक का तीसरा, जब उद्दीपक पेशी की लंबाई उत्केंद्रित या विकेंद्रित परिवर्तन करता है, ठीक है, ओके। फिर इसके बाद नेक्स्ट है आइसोमेट्रिक व्यायाम जो होगा आपका वो कौन सा होगा, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, ठीक, आइसोमेट्रिक, आइसोमेट्रिक का आपका हो जाएगा दोस्तों सेकंड, आमने सामने ही, जब पेशी तनाव उसकी लंबाई को प्रभावित नहीं होती है, कोई किसी प्रकार का लंबाई में परिवर्तन नहीं होता मसल का, तो आइसोमेट्रिक हो जाता है। और आइसोकाइनेटिक आपका हो जाता है जब मांसपेशी अस्थिर प्रतिरोध ले के खिलाफ स्थिर गति से अधिकतम रूप से गति करती है। Option two is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 69 और 70 आपके सामने है दोस्तों। Basketball was introduced by James Naismith in which year? Basketball James Naismith द्वारा किस सन में आरंभ किया गया था दोस्तों? जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका सही जवाब। तो इसका सही जवाब होगा 1891 में, ठीक है, अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the importance of 18 to 25 September 1960 Rome event? 18 से 25 सितंबर 1960 रोम स्पर्धा का क्या महत्व है दोस्तों? तो क्या महत्व है इसका? इसका जो महत्व होगा वो है आपका first para Olympic games was played. पहले पैरा ओलंपिक जो खेल हुए थे वो कब हुए थे? 18 से 25 सितंबर में 1960 में रोम में कराए गए थे दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 70 और 71, prolonged alcohol consumption results in liver Cirrhosis and gastric ulcer. क्या कह रहा है क्वेश्चन? लंबे समय तक शराब का सेवन करने का परिणाम क्या होता है दोस्तों? लंबे समय तक शराब का सेवन कर रहा है तो उसका परिणाम क्या होगा? वो होगा आपका सारे के सारे ही हो जाएंगे, ठीक है। यकृत सिरोसिस, गैस्ट्रिक अल्सर हो जाएगा, उच्च रक्तचाप एवं दिल की बीमारी, भूख ना लगना, ये सारे के सारे ही आपके शराब के लम, सेवन लंबे समय तक करें तो होगा। Neck joint is an example of, गर्दन का जोड़ किसका उदाहरण होता है दोस्तों? गर्दन का जोड़ जो उदाहरण है वो आपका पीवट जोड़ का उदाहरण है। नेक जॉइंट को हम पीवट जॉइंट बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73 आपके सामने, which of the following cell in pancreas make insulin. निम्न निम्न में से कौन सी कोशिकाएं अग्नाशय इंसुलिन में कार्य करती हैं दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 73, तो सही आंसर होगा बीटा कोशिकाएं कार्य करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 74 75, the functional unit of contraction in a skeletal muscle fibre, कंकाल मांसपेशी के संकुचन की कार्यात्मक इकाई क्या है दोस्तों? जल्दी से बताएंगे क्या होगा? सार्कोमियर, ठीक है। सार्कोमियर क्या है आपकी कंकाल मांसपेशी के संकुचन की कार्यात्मक इकाई है। Asana which can be perform directly after eating meals, खाना खाने के तुरंत पश्चात कौन सा आसन किया जाता है दोस्तों? खाना खाने के तुरंत पश्चात हम कौन सा आसन करते हैं? तो वज्रासन करते हैं, ठीक है, खाने को डाइजेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76 और 77। Question number 76 77, which asana is helpful maintaining normal blood pressure. सामान्य रक्तचाप को बनाए रखने में कौन सा आसन सहायक होता है दोस्तों? तो वो आसन सहायक होता है आपका शवासन, ठीक है। शवासन जो होता है सामान्य रक्तचाप को बनाए रखने में, मेंटेन रखने में सहायक होता है। What is the duration of one half in the game of handball. Handball खेल के एक हाफ के लिए कितना समय निर्धारित है दोस्तों? तो कितना समय निर्धारित है? वह निर्धारित है आपका 30 मिनट का, ठीक है। 30 मिनट के एक हाफ हैंडबॉल के अंदर होता है। Next question number, question number 78, how is psychology defined today. वर्तमान में मनोविज्ञान को कैसे परिभाषित किया जाता है दोस्तों? वर्तमान में जो मनोविज्ञान है उसको हम कैसे परिभाषित करते हैं? व्यवहार और मानसिक क्रियाओं का विज्ञान कहा जाता है वर्तमान में। The science of behaviour and mental process, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 79 आपके सामने दोस्तों, which blood cells is secretes antibody. किन रक्त कोशिकाओं से एंटीबॉडी स्रावित होता है दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका सही जवाब? बिल्कुल इसका सही जवाब होगा लिम्फोसाइट्स, ठीक है। लिम्फोसाइट्स जो है ब्लड सेल सिक्रेट्स एंटीबॉडी है। Next, blood doping with erythropoietin improves an athlete performance by what process. रक्त डोपिंग एरेथ्रोपोइटिन के साथ एक खिलाड़ी के प्रदर्शन में किस प्रक्रिया में सुधार लाता है दोस्तों? किस प्रक्रिया में सुधार लाता है? ब्लड डोपिंग जो होता है वो सुधार लाता है आपके increasing the number of red blood cells in the blood, हमारे खून में आरबीसीज की संख्या को बढ़ा देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the type of hepatitis caused after blood transfusion is. रक्त आधान के बाद किस प्रकार हेपेटाइटिस होता, किस प्रकार का हेपेटाइटिस होता है दोस्तों? तो वो होता है आपका हेपेटाइटिस सी, ठीक है, हेपेटाइटिस सी होता है। Which of the following is not a cause of bow leg. निम्नलिखित में से कौन सा कारण बो लेग का नहीं है दोस्तों? तो बो लेग का कौन सा कारण नहीं है? अधिक वजन, चलने की गति का तरीका, विटामिन डी की कमी या रीढ़ की हड्डी में चोट।
तो बो लेग का जो कारण होगा वो आपका इसमें से क्या होना चाहिए? अधिक वज़न भी हो सकता है, चलने की गलत तरीका बो लेग का कारण बन सकता है, विटामिन डी की कमी भी हो सकता है, रीढ़ की हड्डी में चोट लगने से भी बो लेग हो सकता है, क्योंकि वहाँ से हमारी स्नायु सारी जाती हैं। ठीक है, ये सारे के सारे ही आपके रीज़न हो सकते हैं। वैसे अगर आंसर की बात करें तो चौथे के साथ आप जा सकते हैं इसमें। ठीक है, इस तरह के कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस नहीं आएंगे, क्लियर क्लियर क्वेश्चंस आएंगे, बट आ भी सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83 आपके सामने, मैच the following है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए, उनको आपको मैच करना है। ठीक है, फटाफट से मैच करेंगे। चलिए मैच करते हैं इसको। तो आपका पहला है डम्बल, तो डम्बल का जो सही पॉइंट होगा वो होगा आपका इन्फ्रास्पिनेटस। ठीक है, इन्फ्रेंसी इन्फ्रास्पिनेटस डम्बल एक्सटर्नल रोटेशन जो होगा वो आपका थर्ड वाला सही हो जाएगा। फिर आपका रिवर्स कर्ल्स, रिवर्स कर्ल्स जो होगा वो होगा आपका चौथा वाला। ठीक है, ब्रैंकियो रेडियलिसिस। फिर मैनुअल नेक फ्लेक्शन जो होगा आपका वो होगा आपका मैनुअल नेक, एक सेकेंड let me check, हाँ वो होगा आपका पहला वाला। ठीक है, स्केलन। ओके, रिवर्स कर्ल भी हो गया, ये भी हो गया, चारों हो गए, क्या छूटा फिर से इसको देखना पड़ेगा। डंबल एक्सटर्नल जो हो गया वो हो गया आपका दोस्तों थर्ड वाला हो गया सही, और रिवर्स कर्ल्स जो हो गया आपका वो हो गया आपका चौथा वाला सही। ठीक है, और फिर मैनुअल नेक फ्लेक्शन जो हो गया आपका, मैनुअल नेक फ्लेक्शन जो हो गया वो हो गया आपका पहला वाला सही, और चौथा वाला जो हो गया आपका दूसरा वाला सही। ठीक है, डम्बल फ्लाइज जो होगा पेक्टोरियल मेजर, इससे रिलेटेड हो जाएगा। Option three is the correct answer. Next point है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन 84 आपके सामने दोस्तों, मीजल्स are caused by, खसरा किस वायरस से होता है दोस्तों? Measles are caused by which virus, तो किस वायरस से होता है? वो होता है आपका रूबेला वायरस से। मीजल्स जो होता है रूबेला वायरस से होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85 है आपके सामने। ठीक है, choose the correct combination of achievement grabbed Achanta Sharath Kamal. Achanta Achanta Sharath Kamal द्वारा प्राप्त की गई उपलब्धियों का के उचित युग्म को चुनना है दोस्तों। इसमें ढेर सारे ऑप्शन दिए, इसमें से करेक्ट उनसे अचंता शरत कमल के द्वारा जो अचीवमेंट्स हुई थी उनको हमें क्लियर करना है। तो क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर होगा तीसरा वाला ए, एफ और जी। ठीक है, थर्ड सही होगा, पहला सही होगा, ए सही होगा, एफ सही होगा और जी सही होगा। ठीक है, कॉमनवेल्थ खेलों में तेरह पदक, पद्मश्री मिला और दस बार राष्ट्रीय चैंपियन रहे हमारे शरद कमल जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86 और 87 आपके सामने, which trait of human being is determined by heredity. मनुष्य का कौन सा गुण आनुवंशिकता द्वारा निर्धारित किया जाता है दोस्तों? तो आनुवंशिकता द्वारा निर्धारित मनुष्य का कौन सा गुण किया जाता है, वो है आपका बुद्धिमत्ता, ठीक है, इंटेलिजेंस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number eighty seven, after acquiring mastery of skills stress laid on. किसी खेल के कौशल पर महाभारत हासिल करने, महारत हासिल करने के पश्चात किस पर जोर दिया जाता है दोस्तों? किस पे जोर दिया जाता है? वो जोर दिया जाता है आपके टेक्निकल प्रशिक्षण पर, ठीक है, टेक्निकल टीचिंग पे, ट्रेनिंग पे ज़्यादा जोर दिया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 88 और 89 आपके सामने, when was N S N I S established. N S N I S किस वर्ष स्थापित हुआ दोस्तों? तो वो स्थापित हुआ आपका सात मई उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, द स्ट्रेस कंडीशन इज, तनाव की स्थिति क्या है इन चारों में से दोस्तों? तो तनाव की स्थिति क्या होगी? डिटर्मिनेशन टू द परफॉर्मर, ठीक है, प्रदर्शनकर्ता के लिए हानिकारक होती है तनाव की स्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 1991, which sports person receive the highest civilian award Bharat Ratna. इनमें से किस खिलाड़ी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया गया है दोस्तों? तो वो दिया गया आपका सचिन तेंदुलकर को, ठीक है। Next question, angular motion of a joint is also known as, संधि का कोणीय गति को इस नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? वर्तन के नाम से जाना जाता है, रोटेशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 92 और 93, which of the following concepts reflects the true name modern of physical education. निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा आधुनिक शारीरिक शिक्षा की वास्तविक प्रकृति को दर्शाती है? तो कौन दर्शाती है? वो दर्शाती है आपकी शारीरिक प्रशिक्षण, उसकी फिजिकल ट्रेनिंग जो है उसकी वास्तविक प्रकृति को दर्शाती है। The football stadium moved over Baichung Bhutia is located are. Baichung Bhutia ना के नाम वाला फुटबॉल स्टेडियम कहाँ स्थित है दोस्तों? तो वो स्थित है आपके नामची सिक्किम में, ठीक है, नामची सिक्किम में बाईचुंग भूटिया के नाम से फुटबॉल स्टेडियम स्थापित है। 94, which of the following vitamin are water soluble. निम्नलिखित में से कौन सी पानी में घुलनशील विटामिन होंगी दोस्तों? तो वो होंगी आपकी सी एवं बी, ठीक है। बाकी ए डी ई के जो आपकी फैट सॉल्युबल होती है। Which of the following is hereditary disease. निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी आनुवांशिक है दोस्तों? तो कौन सी बीमारी आनुवांशिक है? वो है आपकी रंग दृष्टिहीनता, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस, इन चारों में से वो आपकी आनुवांशिक बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96 97 आपके सामने, which massage technique is made up of long stroking movements with are performed using a flat hand fingers. Massage की कौन सी तकनीक है जिसमें हाथों व अंगुलियों की स्ट्रोकिंग मूवमेंट किया जाता है दोस्तों? तो वो कौन सा होगा? वो होगा टेक्निक आपका एफ्यूलरेस, एफ्यूलरेस, ठीक है, एफ्यूलरेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Neeraj Chopra second first position in the Diamond League meeting in Lausanne Switzerland, the distance covered by his javelin attempt was. Lausanne Switzerland में आयोजित डायमंड लीग प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। उनके भाले द्वारा कुल कितनी दूरी तय की गई थी दोस्तों? तो वो तय की गई थी आपकी 89.08 मीटर, ठीक है, 89.08 मीटर डायमंड लीग में। 98 क्वेश्चन नंबर है आपका। Choose the correct combination words of the psychoanalytic theory of personality Sigmund Freud. Sigmund Freud द्वारा व्यक्तित्व के मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के संदर्भ में बता रहे सही शब्द का संयोजन चुनना है दोस्तों। तो 98 का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option 4 C D F, ठीक है, आपका बहिर्मुखी, फिर A B C, sorry C D F ये नहीं होगा, आपका होगा आग्रही, महाअहंकारी और अहंकारी, ठीक है, I D super ego और ईगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99 आपके सामने दोस्तों। Which of the which of these not one of the variables used calculating V O two max according to the formula of the Rockport fitness walking test. निम्न में रॉकपोर्ट फिटनेस टेस्ट के सूत्र के अनुसार कौन सा चर वी ओ टू मैक्स की गणना के उपयोग में नहीं लिया जाता है दोस्तों? तो वो कौन सा नहीं लिया जाता है? ऊंचाई, ठीक है, हाइट नहीं ली जाती, बाकी आपका वेट, एज और जेंडर ये तीनों ही लिया जाता है, ठीक है। Who compiled Hatha Yoga, Hatha Yoga Pradipika, Hatha Yoga Pradipika किसने संकलित की है दोस्तों? तो किसने संकलित की है? वो संकलित की है आपकी स्वत्मार्मा, स्वात्मार्मा, ठीक है, स्वात्मार्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 101, 102। The first step of the lesson plan as per her Herbartian approach is. Herbartian दृष्टिकोण के अनुसार पाठ्य योजना का पहला चरण क्या होगा दोस्तों? तो पाठ्य योजना, इनके अनुसार पाठ्य योजना का जो पहला चरण होगा वो होगा प्रिपरेशन यानी कि तैयारी। How many terms will be placed in third quarter of 31 teams are participating in knockout tournament. एक नॉकआउट प्रतियोगिता में जहां 31 टीमें हिस्सा ले रही हैं, वहां तीसरे क्वार्टर में कुल कितने टीमें आएंगी दोस्तों? तो तीसरे क्वार्टर में यहाँ पर कितनी टीमें आएंगी? वो आएंगी आपकी 8 टीमें आएंगी दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है 103, 104। Physical education is the study of, शारीरिक शिक्षा में अध्ययन किया जाता है दोस्तों। किसका अध्ययन किया जाता है शारीरिक शिक्षा में? शरीर, मस्तिष्क और आत्मा का, bond, body, mind and soul. Judo को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया दोस्तों? Judo was introduce in Olympic on which year? So 1964, 1964 में जूडो को ओलंपिक में शामिल किया गया दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 105 आपके सामने। Which highest award was given to the Doctor P M Joseph for his contributed contribution to physical education? Doctor P M Joseph को उनकी शारीरिक शिक्षा में दिए गए योगदान के लिए कौन सी सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया? तो वो दिया गया आपका दोस्तों कौन सा? पद्मश्री दिया गया, ठीक है, Padmashri. The lactic acid formation occurs in, lactic acid किण्वन हो, किण्वन होता है किसमें या कब?
कब होता है? कंकाल मांसपेशी में होता है। जो लैक्टिक एसिड किसमें होता है, बनता है वो कंकाल मांसपेशी में। एक सौ सातवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है धनुरासना, मत्स्यासना और शलभासना सूर्य नमस्कार are helpful. Dhanurasana, Matsyasana, Shalabhasana, सूर्य नमस्कार किसके उपचार में सहायक होते हैं दोस्तों? तो वो किसके उपचार में सहायक होते हैं? वो मधुमेह यानी डायबिटीज़ के रोग में सहायक होते हैं ये तीनों के तीनों। Next question number hundred eight, number of number of total health related motor components in physical education. शारीरिक शिक्षा में स्वास्थ्य संबंधित घटकों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? तो वो है आपकी पाँच, फाइव कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे question number hundred nine, the winner is decided on the points basics only at the end of all matches in. किस प्रतियोगिता में विजेता का निर्धारण सभी मैचों की समाप्ति के बाद अंकों के आधार पर किया जाता है दोस्तों? तो वो किया जाता है आपका लीग प्रतियोगिता में, ठीक है, लीग टूर्नामेंट्स में पॉइंट्स के अनुसार किया जाता है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टेन है, in which type of lever weight the weight is between force and fulcrum. किस प्रकार के उत्तोलक में भार, बल और आलंब के बीच में होता है? भार जो होता है बल और आलंब के बीच में किस लीवर में होता है दोस्तों? तो वो होता है आपके सेकंड क्लास लीवर में, टाइप सेकंड लीवर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड इलेवन आपके सामने, which of the following data gathering technique is not use in case study. निम्नलिखित में कौन सी आंकड़ों को इकट्ठा करने की तकनीक है जो केस स्टडी में काम नहीं ली जाती है दोस्तों? तो वो कौन सी टेक्निक है? मापन, मेजरमेंट, ठीक है। बाकी तीनों की तीनों ही आपकी ली जाती है, अवलोकन, साक्षात्कार और व्यक्तित्व सूची। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह आपके सामने है, which is the highest sports award given to athletics in India. Bharat में खिलाड़ी को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? तो कौन सा है वो? एक सौ बारहवें क्वेश्चन का ऑप्शन टू, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है वो सबसे सर्वोच्च खेल पुरस्कार है भारत में दिया जाने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू स्टेटमेंट्स आर गिवन, दो स्टेटमेंट दिए हैं उसके अनुसार बताना है। पहला स्टेटमेंट है ए बैंड में मायोसिन तंतु होता है, फिर दूसरा आई बैंड में केवल एक्टिन तंतु होता है। जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा? तो एक सौ तेरह का जो सही आंसर होगा तीसरा वाला, कथन केवल पहला और दूसरा सही है, ठीक है, दोनों कथन पहला और दूसरे दोनों ही सही है। ए बैंड आपका मायोसिन तंतु होता है, आई बैंड में केवल एक्टिन तंतु होता है, ठीक है, दोनों आपके करेक्ट हो जाएंगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है हमारा question number hundred fourteen, who is the first Indian woman to win a medal India international level in fencing to qualifying Olympics. Fencing में अंतर्राष्ट्रीय पदक जीतने वाली एवं ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी दोस्तों? एक सौ चौदहवां क्वेश्चन, पहला भवानी देवी, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करंट से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हंड्रेड फिफ्टीन आपके सामने, test is test like SAT are use to measure. SAT test क्या मापने के लिए प्रयुक्त होता है दोस्तों? सैट टेस्ट क्या मापने के लिए प्रयुक्त होता है? योग्यता आपकी एप्टीट्यूड मापने के लिए प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number hundred sixteen, sprain is a type of injury of the. Sprain एक प्रकार की चोट है, कैसी चोट है स्प्रेन आपकी? स्प्रेन आपकी एक प्रकार की लिगामेंट की चोट होती है, ठीक है, जॉइंट्स में होती है। Next question number hundred seventeen, the law of readiness was proposed by. त्वरता का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो जो त्वरता का नियम था दोस्तों वो प्रतिपादित किया गया था किसके द्वारा?
त्वरता का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? पावलो, थॉर्नडाइक, स्पेंसर और सिगमंड फ्रॉड। कमेंट करके इसका आंसर बताएंगे आप, ठीक है, जल्दी से बताएंगे त्वरता का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया किया गया था। जब तक आप कमेंट करें तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, चलिए बता ही देता हूँ, त्वरता का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? बिल्कुल, ये जो प्रतिपादित किया गया था आपका थॉर्नडाइक, बहुत ही फेमस थे, बहुत से क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, इसलिए मैंने पूछा कि आप कमेंट में दें इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 118, the aim of physical education is, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है दोस्तों? Physical Education का उद्देश्य क्या है? क्वेश्चन नंबर 118, क्या होगा इसका सही उद्देश्य? सारे के सारे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन आपके किसी भी ऑप्शन में डाल सकता है। व्यक्ति, व्यक्ति का शारीरिक विकास, सामाजिक विकास और मानसिक विकास ही क्या है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है, एम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who introduce isokinetic method, isokinetic पद्धति से किसने परिचय कराया दोस्तों? तो वो परिचय कराया आपका जे जे पेरिन ने, ठीक है। Isokinetic, father of isokinetic method की बात करें तो जे जे पेरिन होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 120 आपके सामने है, वाटर बॉर्न डिजीज, पानी से उत्पन्न होने वाली बीमारी कौन सी दोस्तों इसमें से? तो वो है आपकी हैजा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 121 आपके सामने, the first metamorphosis falls between the ages of, प्रथम कायांतरण की आयु क्या है दोस्तों? प्रथम कायांतरण की जो आयु है 7 से 10 वर्ष की होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122 आपके सामने, the full form of S P S S used in research में एस पी एस एस का कौन सा full form, S P S S का मतलब क्या होता है दोस्तों? तो इसका जो मतलब होता है वो होता है आपका statistical package for the social sciences, ठीक है, सामाजिक विज्ञान के लिए सांख्यिकी पैकेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 23, which of the following is not an attribute of agreeableness personality dimension, निम्नलिखित में कौन सी एक विशेषता स्वीकार्यता व्यक्तित्व का आयाम नहीं है दोस्तों? तो कौन नहीं है? वो आपका जटिलता, ठीक है, कॉम्प्लेक्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 124 आपके सामने, in case the two weights lifters have lifted at the same combined weights then how it how tie breaks, यदि दो भारोत्तोलकों ने एक ही संयुक्त भार उठाया है तो टाई कैसे टूटेगी दोस्तों? कैसे टूटेगी टाई वेट लिफ्टिंग में? तो वो टूटेगी आपकी कम शारीरिक वजन वाले को विजेता घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। The one, the one win the lesser body weight declares the winner. Next question पे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है 125 आपके सामने, क्या कह रहा है, the physical makeup of a person person's body is called there, किसी व्यक्ति के शारीरिक श्रृंगार को उनका कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है काया, ठीक है, फिजिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 126 है आपकी, Ashtanga yoga has eight components also known as the eight fold path of life, niyama, asana, pranayama, dhyana, samadhi and five of them which are there three. पांच यहाँ दिए, तीन आपको बताने हैं अष्टांग योग के जो आठ घटक हैं, पांच यहाँ दिए, तीन बाकी जो बचे वो कौन से होंगे? तो बाकी जो तीन बचे हैं दोस्तों वो होंगे आपके यम धारण और प्रत्याहार। ठीक है, यम धारण और प्रत्याहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 127 आपके सामने, which country is set to be the pioneer, pioneer starting, pioneer in starting recreation movement in the world. दुनिया में मनोरंजन, मनोरंजन आंदोलन डालने में किस देश को अग्रणी कहा जाता है दोस्तों? तो वो है आपका यूएसए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 128, limbering down exercise are done. Limbering down व्यायाम किए जाते हैं, किस लिए किए जाते हैं लिम्बरिंग डाउन व्यायाम जो होते हैं? एक पूरे व्यायाम सत्र के या खेल अभ्यास के बाद आपका लिम्बरिंग डाउन किया जाता है, after whole session of exercise और प्ले प्रैक्टिस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 129 आपके सामने, the mascot of forty fourth chess Olympian olympiad was, चौवालीसवें शतरंज के ओलंपियाड के शुभंकर क्या था दोस्तों? तो वो था आपका थम्बी, एक प्रकार का घोड़ा, थम्बी द हॉर्स। अगला क्वेश्चन है, in which type of fracture the bone does not break. किस प्रकार के फ्रैक्चर में हड्डी नहीं टूटती है? तो दोस्तों ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर में आपकी हड्डी नहीं टूटती है। ठीक है, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर में आपकी हड्डी नहीं टूटती है। तो ये थे दोस्तों हमारे फर्स्ट पार्ट के 130 क्वेश्चन। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट, पार्ट टू में। इसमें भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे 130 क्वेश्चन। ठीक है, तो फटाफट से रिवीजन चालू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें क्या है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है रीढ़ की हड्डी के निचले क्षेत्र की बढ़ी हुई अवतलता को क्या कहा जाता है? Increase concavity of lumbar region is called. जल्दी से बताएंगे क्या होगा क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर होगा वो स्कोलिसिस, एस प्रकार की स्कोलिसिस कहलाती है दोस्तों। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, सही मिलान करना है हमको। ठीक है, जितनी भी आपकी ये डिफॉर्मिटीज़ दी हैं इसका मैच करना है। तो इसका मैच होगा आपका जो लॉर्डोसिस होगा वो होगा आपका श्रोणी को आगे की ओर झुकाना। ठीक है, बोलेक्स होगा आपका जेनु वेलगम कहलाएगा, जेनु वेरम कहलाएगा। ठीक है, काइफोसिस आपका कहलाएगा दोस्तों थोरेक्स भाग का आगे, और नॉक नी आपका कहलाएगा जेनु वेलगम कहलाएगा। ठीक है, option one is the correct answer, two four one three. Okay, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके सामने दोस्तों, एर्गोजेनिक एड के तौर पर मदिरा यानी कि शराब करता है, क्या करता है? Alcohol is ergogenic aid is, तो क्या होगा इसका सही जवाब? Option three is the correct answer, उदासीन करने का काम करती है शराब। ठीक है, डिप्रेजेंट, डिप्रेजेंट करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। चौथा क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है दोस्तों? Which one of the following is the statement is correct. तो जल्दी से बताएंगे क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर। चौथे का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका जो सही ऑप्शन होगा anabolic steroids increase the development of muscle mass. ठीक है, एनाबॉलिक स्टेरॉइड मांसपेशी द्रव्यमान के विकास को बढ़ाता है। ऑप्शन वन इसका आपका सही होगा, बाकी ये तीनों ही पॉइंट इसके गलत होंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने दोस्तों, किस चिकित्सीय पद्धति में बारी बारी से ठंडा और सतही ताप शामिल है? Which one of the therapeutic modalities involves alternating and cold superficial heating? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? कंट्रास्ट थेरेपी, वर्लपूल बाथ या क्रायोथेरेपी या फिर इलेक्ट्रोथेरेपी। क्या होगा? सही जवाब होगा कंट्रास्ट थेरेपी, ठीक है। कंट्रास्ट थेरेपी के अंतर्गत हम क्या करते हैं, बारी बारी से ठंडा और सतही ताप शामिल करते हैं, ठीक है। ठंडा और सतही ताप, ताप शामिल हो गया ना यहाँ पर, गर्म चीज़ भी और ठंडी चीज़ भी कंट्रास्ट बात के अंतर्गत। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन है हमारा, किसी व्यक्ति से एथलीट को ताज़ा रक्त चढ़ाना किस रक्त डोपिंग के अंतर्गत आता है? Transfusion of fresh blood from the person to the athlete comes under which blood doping? तो which blood doping, that is homologous blood doping, ठीक है। किसी एथलीट को ताज़ा रक्त, किसी व्यक्ति को एथलीट का किसी व्यक्ति से एथलीट को अगर ताज़ा रक्त चढ़ा दिया जाए तो वो होमोलोगस ब्लड डोपिंग कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, मैच करना है कूट के आधार पर, ठीक है। तो देखते हैं इसमें क्या है हमारा। पहला आपका दे रहा है चोट, चोट यानी कि कॉन्ट्यूजन, इंग्लिश में आता है कॉन्ट्यूजन। आपका क्या है दोस्तों? कॉन्ट्यूजन, कॉन्ट्यूजन आपका कहलाएगा ब्रूज कहलाएगा, ठीक है। और बात करें डिसलोकेशन की, तो डिसलोकेशन आपका हो गया डिस्प्लेसमेंट ऑफ बोन हो गया, स्प्रेन आपका हो गया ट्रॉमा टू the joint, और स्ट्रेन आपका हो गया injury to an injury to muscle, ठीक है। Option four is the correct answer, चौथा। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने दोस्तों, कौन सा मसाज दाब की हस्त कौशल तकनीक का प्रकार नहीं है दोस्तों? गूंथना, चिकोटना, थपथपाना या घर्षण। Which is not a type of pressure manipulation technique of massage? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो गया हो परक्यूजन, ठीक है। परक्यूजन आपका मसाज की manipulation technique, pressure manipulation technique में नहीं आती, बाकी आपका गूंथना होता है, चिकोटना होता है, घर्षण, नीडिंग, पेट्रीसेज और फ्रिक्शन ये आपके आते हैं उसके अंदर का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एथलेटिक्स से संबंधित है? ट्रैक एंड फील्ड से संबंधित है। Which one of the following term is related to athletics, track and field? Serve, baton, spike और ड्रिबल। तो क्या होगा? बैटन आपका रिले रेस से संबंधित है, ठीक है, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने दोस्तों, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है कूट को। मैच ऑफ द फॉलोइंग है दोस्तों, आपके टर्मोलॉजीज दी हुई है यहाँ पर, इन टर्मोलॉजीज के हिसाब से आपको देखना है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। तो देखते हैं आपका टाइगर वुड्स जो है दोस्तों, टाइगर वुड्स आपका गोल्फ से संबंधित है, ठीक है। यॉर्कर आपका क्रिकेट से संबंधित है, और बुली आपका दोस्तों ये संबंधित है, बुली हॉकी से, ठीक है, और एंटीना आपका वॉलीबॉल से। Okay, answer two is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने, ग्यारहवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, which one of the following is not correctly matched. तो इसमें आप देखेंगे धनराज पिल्लई फुटबॉल दिया है, फुटबॉल के खिलाड़ी नहीं थी, हॉकी के खिलाड़ी है। बाकी फीफा आपका ज्यूरिक हेडक्वार्टर है फीफा का, वॉलीबॉल विलियम जी मॉर्गन ने बनाया था, और जेसी बोरा टेबल टेनिस की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कबड्डी का खिलाड़ी एक रेड में ज़्यादा से ज़्यादा कितने अंक अर्जित कर सकता है? How much maximum points kabaddi player can be fetch in a single raid. तो क्या होगा इसका सही जवाब? ट्वेल्थ का आठ पॉइंट अर्जित कर सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने दोस्तों, रिले टीम में एंकर धावक होता है। Anchor leg in a relay team is, anchor धावक कौन सा होता है रिले टीम में दोस्तों? तो वो होता है आपका चतुर्थ धावक, यानी फोर्थ रनर जो होता है वो एंकर धावक कहलाता है रिले टीम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके सामने है, डेकाथलॉन में शामिल होता है। Decathlon consists of, question number fourteen जल्दी से बताएंगे कितने ट्रैक और कितने फील्ड इवेंट होते हैं डेकाथलॉन के अंदर। तो वो होते हैं आपके चार आपके ट्रैक इवेंट्स होते हैं और छः आपके फील्ड इवेंट होते हैं। Option two is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने दोस्तों, पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जूडो में सॉर्मेट का क्या अर्थ होता है? What is the meaning of Sormet in judo. तो सॉर्मेट का अर्थ जूडो में क्या होगा? बाउल रोकने के लिए सॉर्मेट शब्द का प्रयोग किया जाता है, to stop the bout. Okay, next question number sixteen आपके सामने, शब्द में लव नीचे दिए गए गेम में होता है। The word love is associated with which sports. तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का option three is the correct answer, that is tennis. Tennis में लव शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चाइना मैन शब्द किस खेल से जुड़ा था? Term China man is related to which sports, that is cricket. Option four is the correct answer, China man आपका क्रिकेट से संबंधित है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, पेडलर शब्द किस खेल से संबंधित है दोस्तों? The term paddlers is use to address which game players. तो पेडलर शब्द आपका किस खेल से संबंधित है? टेबल टेनिस, ठीक है। टेबल टेनिस के प्लेयर्स को पेडलर्स बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके सामने, निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय द्वारा प्रथम विश्वविद्यालय खेलो इंडिया प्रतियोगिता आयोजित की गई थी? In which of the following university first Khelo India University Games were conducted. क्या होगा सही जवाब इसका? वो होगा के आई I T university, ठीक है, के आई I T university. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित खेल हस्तियों को उनसे संबंधित खेलों के साथ सुमेलित कीजिए, ठीक है। प्लेयर्स के नेम है, उनके खेल के साथ आपको इसको मैच करना है, तो फटाफट से बताएंगे क्या उसका सही जवाब। तो इसका सही जवाब होगा हरमनप्रीत कौर जो है वो आपकी क्रिकेट से संबंधित हैं, ठीक है। दीपा कर्माकर जो आपकी हैं वो आपकी जिम्नास्टिक से संबंधित हैं।
और दीपिका कुमारी जो है वो आपकी है दोस्तों तीरंदाजी आर्चरी से संबंधित, और साक्षी मलिक आपकी कुश्ती से संबंधित। Option one is the correct answer दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आपके सामने, किस प्रसिद्ध भारतीय हॉकी खिलाड़ी ने the golden hattrick my hockey days पुस्तक लिखी है? Which one of the famous Indian hockey player has written the book golden hattrick my hockey days? Question number twenty one का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका बलबीर सिंह ने लिखी है इसको, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपका सामने, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Which one of the following is not matched correctly? तो वो आपका जो गलत करेक्टली मैच्ड है दोस्तों वो आपका है उबेर कप क्रिकेट, ठीक है। उबेर कप आपका बैडमिंटन का प्रतियोगिता होती है, ठीक है, ध्यान रखना है इसको। बाकी आपका लेडी रतन टाटा हॉकी से संबंधित सही है, डूरंड कप आपका फुटबॉल से संबंधित सही है, डेविस कप आपका टेनिस से संबंधित है सही है, ठीक है। उबेर कप आपका बैडमिंटन होना चाहिए, यहाँ क्रिकेट दे रखा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपके सामने, राजस्थान में कोचिंग के क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने के लिए प्रशिक्षकों को दिया जाने वाला पुरस्कार का नाम बताइए। The name of the award given to coaches for their nutritious sorry meritorious work in coaching in Rajasthan. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन टू गुरु वशिष्ठ पुरस्कार दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपके सामने, पैरालंपिक गेम्स की शुरुआत कब हुई? When was the first Paralympic games started? तो 1960 के रोम ओलंपिक में आपका पैरालंपिक गेम्स स्टार्ट हुए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपके सामने, ओलंपिक झंडे झंडे के गोलों को बाएं से दाएं का सही क्रम क्या होगा? Select the correct sequential order from the left to right of the rings of Olympic flag. तो option three is the correct answer, blue yellow black green red, नीला पीला काला हरा और लाल। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपके सामने, निम्न में से कौन सा पैराएथलीट अर्जुन अवार्ड विजेता का संबंध एथलेटिक्स से नहीं है दोस्तों? Which one of the following is not a para athlete Arjun awardee from athletics? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर क्या होगा? प्रमोद भगत, ठीक है। प्रमोद भगत जो है वो एथलेटिक्स से संबंधित नहीं है। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपका दोस्तों, भारत के लिए खेलने वाले किस फुटबॉलर ने रणजी ट्रॉफी के फाइनल में बंगाल क्रिकेट टीम की कप्तानी भी की थी? Which footballer who played for India also captain in the Bengal cricket team in Ranji trophy? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन थ्री चुन्नी गोस्वामी, ठीक है, चुन्नी गोस्वामी ने। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आपके सामने, बर्मिंघम 2012 के राष्ट्रमंडल खेलों में भारत द्वारा जीते गए स्वर्ण पदकों की संख्या कितनी थी? Number of gold medals won at the Birmingham 2022 Commonwealth Game is that is 22, 22 gold medal जीते गए थे कॉमनवेल्थ गेम्स में इंडिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29, मिस्र में निम्नलिखित में से किसको तैराकी का देव कहा जाता है दोस्तों? देवता कहा जाता है। Which Egyptian goddess being called the goddess of swimming? That is Wadjet, ठीक है, वेजेट को गॉड ऑफ स्विमिंग कहा जाता है, goddess of swimming. Question number thirty आपके सामने, निम्नलिखित युग्मों से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इसमें से कौन सा गलत सुमेलित है? Which of one of the following pair is not correctly match, that is altius the Olympic creed, ठीक है। अल्टियस का मतलब होता है अधिक ऊंचा, यहाँ अधिक ऊंचा, और अल्टियस क्या है? ये आपका मोटो है ओलंपिक का, ठीक है। और यहाँ पर आपका गलत दे रखा। बाकी पोसेडियन समुद्र के देवता कहलाते थे, अपोलो आपका प्रकाश और सत्य के देवता कहलाते थे, जीएस आपका सर्वोच्च ईश्वर कहलाते थे, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपके सामने, निम्नलिखित में से किसे स्टॉकहोम में Royal Central Institute of Physical Education की स्थापना की? Who of the following establish the Royal Central Institute of Gymnastics in Stockholm? तो वो थे आपके पर हेनरिक लिंग, ठीक है, पर हेनरिक लिंग। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आपके सामने, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती की शुरुआत किसने की? Who started Shri Hanuman Vyayam Prasarak Mandal Amravati? That is Vaidya brothers, option four is the correct answer. Ambadas Pant और एक और थे, सॉरी वैद्य ब्रदर्स ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आपके सामने, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान ग्वालियर के संस्थापक प्राचार्य कौन थे? Who is the founder principal of Lakshmibai National Institute of Physical Education Gwalior? तो इस क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का सही आंसर क्या होगा? पी एम जोसेफ थे दोस्तों, ठीक है, जोसेफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपके सामने, वाई एम सी ए मद्रास के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Y M C A Madras? यानी कि यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन के जो संस्थापक थे वो कौन थे? एच सी बक थे दोस्तों। तो कौन थे? H C Buck. Next question number thirty five आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से शारीरिक शिक्षा कर्मचारी का संबंध लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक संस्थान ग्वालियर से है? Which of the following prominent physical education personnel is associated with Lakshmibai National Institute of Physical Education Gwalior? तो इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो क्या होगा? वो होगा आपका डॉक्टर नोहरेन, ठीक है। डॉक्टर नोहरेन का इनसे कोई संबंध, क्या पूछ रहा है? संबंध है पूछा है ना, ठीक है, हाँ, डॉक्टर नोहरेन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय स्वास्थ्यता कोर की स्थापना कब हुई? When was National Fitness Corps established? तो वो होगा आपका 1965 में, 1965 में आपका नेशनल फिटनेस कॉर्प्स का इस्टेब्लिशमेंट हुआ दोस्तों। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37 आपका, जिम्नास्टिक को चार श्रेणियों में किसने वर्गीकृत किया था? Who classified gymnastic into four categories? तो किसने किया था? वो किया था पर हेनरिक लिंग ने दोस्तों, ठीक है। Option one is the correct answer. Question number thirty eight आपके सामने, राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद ने पहला खेलकूद प्रशिक्षण शिविर का आरंभ कब किया दोस्तों? When had the Rajasthan State Sports Council started the first training camp? तो वो होगा आपका, वो होगा आपका ऑप्शन थ्री, 1959 में दोस्तों, ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 है आपके सामने दोस्तों, क्रेशमर द्वारा किया गया व्यक्तित्व का वर्गीकरण निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित था? Kretschmer's classification of personality was based on which of the following principles? तो दैट इज ऑप्शन थ्री, जैविक का प्रकार था, ठीक है, बायोलॉजिकल टाइप्स में उन्होंने क्लासीफाई किया था। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपके सामने, यह बचपन से वयस्कता का तीव्र परिवर्तन की अवधि है। It is the period of drastic changes from childhood to adulthood.
That is option three, किशोरावस्था कहलाती है वो, ठीक है, adolescence. Next question, question number forty one आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन संयुग्म सुमेलित नहीं है? हाँ, which one of the following is pair is not correctly matched. तो आपका ये जो है स्थिति चिंता क्षणिक भावात्मक स्थिति, ये बिल्कुल सही है। प्रवृत्ति चिंता स्थिर व्यक्तित्व प्रवृत्ति, ये भी सही है। दैहिक चिंता शारीरिक अनुभव शारीरिक लक्षण, ये भी सही है। फोर्थ वाला जो आपका है वो गलत मैच्ड है, ठीक है। तो option four is the correct answer यहाँ पर हो जाएगा, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 42 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा चिन्ह व्यवहारिक चिंता से नहीं है? Which one of the following is not a behavioural anxiety symptom. तो क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन टू, डर, ठीक है। बाकी आपका नाखून काटना, अंतर्मुखी आंखों से आंख ना मिला पाना, ये आपका क्या है? बिहेवियरल एंग्जाइटी सिम्टम है, बट डर आपका बिहेवियरल एंग्जाइटी सिस्टम नहीं है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 की बात करें, तैंतालीसवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? Which one of the following pairs is not correctly matched. तो that is stress, ठीक है, डायरेक्ट ऑफ एफर्ट। स्ट्रेस आपका, स्ट्रेस आपका डायरेक्ट ऑफ एफर्ट से नहीं होता है, प्रयास की दिशा में तनाव नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44 है आपका, आ, खेल नैतिकता के विभिन्न खंड क्या हैं? Different sections of sports ethics are. तो क्या होगा सही जवाब? That is responsibility, ठीक है, रेस्पॉन्स, एक मिनट, इसका जो सही जवाब होगा ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी तीनों हो जाएंगे आपके। विश्वसनीयता भी है, सम्मान भी है, जिम्मेदारी भी है और निष्पक्षता भी है, ठीक है, चारों के चारों आपके सही होंगे। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 45 आपके सामने, मस, मास्लो का अभिप्रेरणा सिद्धांत में सबसे ऊपर कौन सी, सी आवश्यकता है? Which is the top need in the Maslow's hierarchy of need in motivational theory. तो क्या होगा 45 का सही आंसर? आत्मबोध, ठीक है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 46 है आपके सामने, मनुष्य की वृद्धि और विकास के कौन से पड़ाव को पर्याप्त और अधिकतम काल कह सकते हैं? Which state of human growth and development is termed as period of intensive as well as maximum. तो that is option 4, किशोरावस्था, ठीक है, एडोलसेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 है आपके सामने दोस्तों, सैंतालीसवां क्वेश्चन कह रहा है मैस्लो के आवश्यकता पदानुक्रम में सौंदर्य की आवश्यकता कौन सी है? Which is the aesthetic needs of Maslow's hierarchy needs. क्या होगा 47 का सही आंसर? सराहना, ठीक है, एप्रिसिएशन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने, या उसकी अपनी शारीरिक बनावट और व्यक्तित्व का बोध है। It is the sense of his own physical appearance and personality.
पर्सनैलिटी। तो क्या होगा इसका? बॉडी इमेज, ठीक है, शारीरिक छवि जो है वो उसकी शारीरिक बनावट का व्यक्तिगत बोध होता है। अगला क्वेश्चन नंबर 49 है आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण पद्धति का एक अनिवार्य घटक है जो शिक्षक को छात्रों के साथ बातचीत करते हुए धीरे-धीरे चालें और ट्रेड सिखाने में मदद, सीखने में मदद करता है? Which one of the following is an essential, uh, ingredient of teaching method that helps to the teacher to gradually acquire tricks and trades while, uh, inter, interacting with the students? Question number 49, option 3 is the correct answer, that is presentation technique. ठीक है, एक शिक्षक की जो प्रस्तुति तकनीक होती है वह शिक्षक को छात्रों के साथ बातचीत करते हुए धीरे-धीरे चालें और ट्रेड सीखने में मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने, निम्न में से कौन सी लीग टूर्नामेंट की विधि नहीं है? Which one of the following is not a method of league tournament? Which one is the correct answer of 50 का? पिरामिड जो मेथड है वो आपका लीग टूर्नामेंट का नहीं, बाकी साइक्लिक, टेबुलर, सीढ़ी नुमा, ये ठीक है, स्टेयरकेस, ये आपके लीग टूर्नामेंट की विधि है, बाकी पिरामिड विधि आपकी लीग टूर्नामेंट की विधि नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51 है आपका दोस्तों, इक्यावनवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस शिक्षण पद्धति में सीखने की प्रक्रिया शामिल है जो शिक्षक द्वारा पूरी तरह से हावी है? Which one of the following teaching methods involves learning process that is completely dominated by the teacher? तो option 2 is the correct answer, that is command method. Okay, command विधि। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52 आपके सामने दोस्तों, कौशल पाठ्य योजना का सही क्रम क्या है? What is the right sequence of skill lesson plan? तो स्किल लेसन प्लान का सही पाठ्यक्रम, सही क्रम क्या होगा? ऑप्शन 2, असेंबली होगी पहले, फिर परिचय होगा, फिर मुख्य भाग होगा, फिर लीड अप गेम्स होगा। ठीक है, assembly, introduction, main part and lead up games, ये आपका क्या है, पाठ कौशल पाठ्य योजना का एकदम बिल्कुल सही क्रम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन कौशल के इर्द गिर्द ड्रिल के माध्यम से कौशल प्रदर्शन की यांत्रिकी को मजबूत, मजबूत करने पर बल देता है? Which one of the following, uh, emphasis on, uh, strengthening the mechanics of skill performance through drills around the skill? तो क्या होगा सही जवाब इसका? ऑप्शन 3, लीड अप गतिविधि जो होती है दोस्तों, लीड अप एक्टिविटी जो होती है वो कौशल के इर्द गिर्द ड्रिल के माध्यम से कौशल प्रदर्शन की यांत्रिकी को मजबूत करने पर बल देती है। ठीक है, lead up activity. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 54, किस प्रकार के रजिस्टर में विद्यालय निरीक्षक अपने सुझाव व रिपोर्ट लिखता है? On which register the school supervisor write reports and suggestions? So option 1 log register, उसको लॉग बुक भी बोलते हैं और लॉग रजिस्टर भी बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55 है आपके सामने, डबल लीग में मैचों की कुल संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है? What is the formula to find the total number of matches in double league? तो n into n minus one is the correct answer. Option 1 is the correct answer. N into n minus one क्या होता है आपका डबल लीग में मैचों की कुल संख्या ज्ञात करने का फॉर्मूला है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 है आपके सामने, वह कौन सी जन संपर्क प्रतिक्रिया में उपयोग की जाने वाली प्रविधि नहीं है? Which is not the technique used in the public relation process. तो क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन थ्री, धरना। ठीक है, स्ट्राइक जो है वो आपकी जनसंपर्क प्रक्रिया में उपयोग की जाने वाली प्रतिनिधि नहीं, प्रविधि नहीं, बल्कि रेडियो, टेलीविज़न है, समाचार पत्र है, जमघट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57 है आपका, जब नॉकआउट टूर्नामेंट में प्रवेश करने वाली टीमों की संख्या 19 है तो बाई की संख्या कितनी होगी दोस्तों? तब बाई की संख्या होगी आपकी 13 होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58 आपके सामने, सारणीबद्ध पद्धति का संबंध है। The tabular methods is related to, tabular method किस टूर्नामेंट के मेथड से संबंधित है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 58 है, क्या होगा? लीग टूर्नामेंट से या लीग कंपटीशन से संबंधित है आपका टेबुलर मेथड, उसकी पद्धति होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59 आपके सामने, सेंसरी मेथड का प्रयोग किस मोटर कंपोनेंट को विकसित करने में किया जाता है? Sensory method is use to develop which motor component, that is reaction. ठीक है, प्रतिक्रिया को डेवलप करने के लिए सेंसरी मेथड को यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, ऑक्सोटॉनिक मांसपेशी संकुचन को कहा जाता है। ठीक है, auxotonic muscle contraction is called. Question number sixty, auxotonic muscle contraction क्या कहलाता है दोस्तों? That is dynamic dynamic muscle contraction. Auxotonic muscle contraction जो होता है वो डायनेमिक मसल कॉन्ट्रैक्शन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 61 है, एक खिलाड़ी की स्थिर और गतिशील दोनों स्थितियों में शरीर का संतुलन बनाए रखने की क्षमता को क्या कहते हैं? Ability of a sports person to maintain equilibrium of the body in both static and dynamic condition is called balance ability. ठीक है, option one is the correct answer, संतुलन क्षमता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 आपके सामने दोस्तों, मैक्रोसाइकिल प्रशिक्षण का सबसे छोटा अवधि चक्र। ठीक है, प्रशिक्षण का मध्यम अवधि चक्र, प्रशिक्षण का सबसे बड़ा, और इनमें से कोई नहीं। मैक्रोसाइकिल क्या कहलाती है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 62 का सही आंसर क्या होगा? तो 62 का आपका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा? That is option three is the correct answer, longer duration cycle of training. ठीक है, प्रशिक्षण का सबसे बड़ा अवधि चक्र जो होगा वो आपका मैक्रो साइकिल कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 आपके सामने दोस्तों, शरीर गतिविधि का तेजी से संभव प्रदर्शन है। ठीक है, performing bodily movement as fast as possible is. Question number 63 क्या होगा सही जवाब इसका? That is option four is the correct answer, चाल गति। ठीक है, मूवमेंट स्पीड जो होगी वो क्या होगी? गतिविधि, शरीर गतिविधि का तेजी से संभव प्रदर्शन होता है आपका movement speed. Next question number 64 आपके सामने है दोस्तों। 64 क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन दूसरे का कारण के रूप में लंबित लेवल किया गया है। चलो देख लेते हैं क्या है। प्रतियोगिता विधि का उद्देश्य शीर्ष स्वरूप प्राप्त करना और उसे बनाए रखना है। उसका कारण एक बार प्राप्त शीर्ष स्वरूप अधिक समय तक बना रह सकता है। जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन नंबर 64 का क्या होगा, सेकंड इसका सही आंसर होगा। ए सच है लेकिन आर झूठ है, यानी जो कह रहा है प्रतियोगिता विधि का उद्देश्य शीर्ष स्वरूप प्राप्त करना और उसे नीचे बनाए रखना, ये तो सही है, लेकिन इसका जो कारण दिया गया ये इसका गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 65 आपका मैच ऑफ द फॉलोइंग है दोस्तों, ठीक है। अब इसको हमें मैच करना है क्वेश्चन नंबर 65, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option 3 is the correct answer, ठीक है। आइसोटोनिक, आइसोटोनिक की बात करें तो आइसोटोनिक आपका गतिशील मांसपेशी, आइसोटोनिक विधि गतिशील मांसपेशी संकुचन में आ जाता है, ठीक है। सेट्स आपका दोहराव की निर-, निर्दिष्ट संख्या में आ जाएगा, ओके। और आइसोमेट्रिक विधि जो होगी वो आपकी गतिहीन मांसपेशी हो जाएगी, ठीक है। और अधिकतम शक्ति आपकी जो है वो डायनामोमीटर्स हो जाएगी, एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ जो होती है, okay. Next question, question number 66 आपके सामने है, इसमें भी आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग करना है, ठीक है। तो छाछठवें का जो होगा वो आपका क्या होगा, पुनरावृत्ति विधि, रेपिटेशन मेथड जो होगा, पुनरावृत्ति विधि जो होगी वो होगी आपकी अवायवी सहन शक्ति का विकास करेगी, ठीक है। और लंबी दूरी का अंतराल प्रशिक्षण जो होगा वो आपका सहनशीलता की क्षमता में सुधार लाएगा। और मध्यम दूरी का जो अंतराल प्रशिक्षण होगा वो अवा सॉरी वो होगा आपका, एक सेकेंड, वो आपका अवायवी गति सहन शक्ति का विकास होगा। पुनरावृत्ति विधि जो होगी दोस्तों वो गति विकास की होगी, ठीक है, ये नहीं होगा। और आखिरी आपका बैलिस्टिक विधि जो होगी वो लचीलेपन का विकास होगा। Option 1 is the correct answer, इसके हिसाब से आप देख लीजिएगा इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67 आपके सामने दोस्तों, इसमें एक अभिकथन दिया और दूसरा उसका कारण दिया, उसके अकॉर्डिंग देखना है। कोच एथलीट को निर्देशात्मक और शैक्षिक प्रक्रिया का मार्गदर्शन करता है और समग्र रूप से उसके चरित्र और व्यक्तित्व पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। कोच का अधिकार, प्रभावशीलता और सफलता काफ़ी हद तक उसके व्यक्तित्व की परिपक्वता, कोचिंग में उनकी शैक्षिक क्षमताओं, मनोविज्ञान की जानकारी, संगठनात्मक क्षमताओं पर निर्भर करती है। ये उसका कारण दिया है। तो क्या होगा सही जवाब दोस्तों, तो इसका जो होगा क्वेश्चन नंबर 67 का तीसरा, दोनों सही है, ठीक है। ए और आर व्यक्तिगत रूप से सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 68 है आपका सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छे कोच का गुण नहीं है दोस्तों, तो वो है अनिर्णायक, ठीक है, इन इनडेसिसिव, ठीक है। बाकी knowledge of training method, concern for the athlete और डिसिप्लिन, ये आपके एक अच्छे कोच के गुण होते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, which one of the following pair is not correctly matched. तो आप देखेंगे यहाँ कोरोनरी आर्टरी जो है वो किडनी से संबंधित नहीं होती है दोस्तों, ठीक है, ओके। कोशिका झिल्ली लिपिड और प्रोटीन होती है, माइटोकॉन्ड्रियन एटीपी का गठन करता है, फेफड़े आपका श्वसन तंत्र से संबंधित है, लेकिन कोरोनरी आर्टरी आपकी किडनी से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70 है आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक शॉक पैड, अ, फ्लेक्स पॉइंट है, which one of the following are shock pads and flex points that is इंटर वर्टेबल डिस्क, ठीक है, इंटर वर्टेबल डिस्क जो है वो आपका क्या है, shock pads and flex points में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 71 आपके सामने, शारीरिक कार्य प्रणाली मापदंडों की एक सूची नीचे दी गई है, ठीक है। रक्तचाप, ज्वारीय आयतन, कार्डियक आउटपुट और बेसल मेटाबॉलिक रेट, इनमें से कौन सा हृदयवाहिका कार्य प्रणाली का संबंधी मापदंड नहीं है दोस्तों? तो वो है आपका दूसरा और चौथा जो है वो नहीं है, यानी कि टाइडल वॉल्यूम और आपका बसल मेटाबॉलिक रेट जो है वो आपका शारीरिक कार्य प्रणाली के मापदंडों की से संबंधित मापदंड नहीं होता है, ठीक है। हृदय वाहिका कार्य प्रणाली का मापदंड नहीं होगा कौन सा, टाइडल वॉल्यूम और basal metabolic rate. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से कौन सा शरीर की लंबे समय तक व्यायाम करने की क्षमता को संदर्भित करता है? Which one of the following is refers to the body's ability to perform exercise for prolong duration, that is cardio respiratory endurance. Okay, cardio respiratory endurance. Next question number 73 की तरफ चलेंगे। तिहत्तरवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है क्या करना है, इसमें मैच करना है दोस्तों। ग्लैंड्स दी हुई हैं, उन ग्लैंड्स को हमें मैच करना है। ग्लैंड्स भी और भी पार्ट्स इसमें दिए हुए हैं, तो 73 का हमें मैच करना है। चलो करते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड आपकी ग्रोथ हार्मोन कहलाती है दोस्तों, ठीक है। अग्न्याशय यानी कि पेनक्रियाज आपका कहलाएगा दोस्तों क्या, पेनक्रियाज आपका कहलाएगा इंसुलिन, पेनक्रियाज से इंसुलिन निकलता है, ठीक है। और फिर आपका आ गया, अब ये ऑप्शन 2 इसका सही हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से मैच हो जाएगा। तो इसका एड्रल मेडुला आपका एपिनेफ्रिन, अंडाशय आपका एस्ट्रोजन से निकलता है, अंडाशय से आपका एस्ट्रोजन हार्मोन निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74 आपके सामने, कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहा जाता है दोस्तों? माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रोसोम, राइबोसोम और लाइसोसोम्स। तो भाई साहब ये तो ऑप्शन, कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री आपकी राइबोसोम कहलाती है, ठीक है, राइबोसोम। और ऊर्जा वाला आएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया लगाओगे, लेकिन यहाँ प्रोटीन फैक्ट्री की बात हो रही है, वो होगा आपका राइबोसोम। क्वेश्चन नंबर 75 आपके सामने दोस्तों, रक्त में लैक्टिक एसिड के प्रभावों का मुकाबला करने के लिए क्षारीय रिजर्व की कुल क्षमता कहलाती है। The total capacity of alkaline reserve to counter the effects of lactic acid in blood is called. तो क्या होगा इसका सही जवाब? बफर कैपेसिटी कहलाएगी दोस्तों। क्या कहलाएगी? बफर क्षमता या buffer capacity. Question number 76 आपके सामने, प्राणाधार क्षमता मापी जाती है दोस्तों। Vital capacity is measured by, तो वाइटल कैपेसिटी आपकी मापी जाती है स्पायरोमीटर से। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77 आपके सामने दोस्तों, लाल रक्त कोशिकाओं का औसत जीवन होता है, the average life of red blood cells that is 120 days, ठीक है, 120 दिन रेड ब्लड सेल्स का आपका जीवन काल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, कार्डिक धारीदार मांसपेशी का दूसरा नाम क्या है? The other name of the cardiac striated muscles are called, तो वो होगा आपका मायोकार्डियम, ठीक है। मायोकार्डियम क्या है? Myocardium is the other name of cardiac striated muscles. Next question number 79, match of the following है दोस्तों। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग की बात करेंगे यहाँ पर, तो स्वास्थ्य देखभाल संसाधन आवंटन, ये इसका आपका हो जाएगा दोस्तों सीधे सीधे स्वास्थ्य नीति संकेतक, ठीक है। काम की स्थिति, काम की स्थिति होगी आपकी यहाँ पर।
स्वास्थ्य से संबंधित सामाजिक और आर्थिक संकेत। जन्म के समय कम वजन, तो ये होगा आपका दोस्तों स्वास्थ्य की स्थिति संकेतक। देखभाल की गुणवत्ता, ये हो जाएगा आपका स्वास्थ्य देखभाल के प्रावधान के लिए संकेत। ठीक है, अगला question option four is the correct answer हो जाएगा यहाँ पर इस क्वेश्चन का चौथा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटी आपके सामने दोस्तों, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं, which one of the following pair is not correctly matched. तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा, हीमोग्लोबिन मैग्नीशियम, ये आपका करेक्टली मैच्ड नहीं है। बाकी आपका विटामिन सी स्वास्थ्य प्रतिरक्षण प्रणाली इम्यून सिस्टम को बढ़िया करती है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है, सही है। शरीर के ब्लीडिंग प्रोटीन ब्लॉक्स, शरीर की बिल्डिंग जो होती बिल्डिंग ब्लॉक्स प्रोटीन कहलाते हैं, तो यहाँ पर इसका जो नॉट करेक्टली मैच्ड है वो हीमोग्लोबिन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81 आपका, किस वसा के अधिक सेवन से हृदय रोग की संभावना बढ़ जाती है? Excess intake of fat that increases the chances of heart disease. जल्दी से बताएंगे किस प्रकार के फैट से हार्ट डिजीज़ की संभावना बढ़ती है। तो सैचुरेटेड फैट अगर ज़्यादा होगा तो संतृप्त वसा ज़्यादा होगी तो आपका हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे स्वास्थ्य के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया गया है और स्वस्थ जीवन में योगदान देने वाले सभी कारकों को शामिल किया है? Which one of the following is defined as the science of health and embraces all factors that contribute to healthful living. तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, वो होगा आपका हाइजीन, ठीक है, स्वच्छता, option two. Next question number 83 है आपके सामने दोस्तों, यह फेफड़ों की सूजन की स्थिति है, is an inflammatory condition of the lungs. तो वो हो गया आपकी निमोनिया। निमोनिया एक ऐसी बीमारी है जो फेफड़ों में सूजन की स्थिति कहलाती है, बच्चों को होती है बीमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक विशिष्ट संक्रामक एजेंट या उसके जहरीले उत्पादों के कारण एक बीमारी को संदर्भित करता है जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मनुष्य या पर्यावरण से हवा, मिट्टी, धूल, पानी, भोजन के माध्यम से मनुष्य में प्रसारित होने में सक्षम नहीं है? ठीक है, तो बताएंगे जल्दी से 84 का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन टू संचारी रोग, ठीक है, कम्युनिकेबल डिजीजेस हो जाएंगे इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85 आपके सामने, कौन से वायरस से खसरा फैलता है? From which virus rubella is spread, from which virus rubella is spread, that is toga virus से। रुबेला जो फैलता है टोगा वायरस से फैलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 86 आपके सामने, मैरास्मस रोग किसकी कमी से होता है? Marasmus disease is caused by which deficiency? Protein की कमी से आपका मैरास्मक, मैरास्मस रोग हो जाता है। प्रोटीन ज़्यादा हो जाएगा तो क्वाशियोरकोर हो जाएगा और कम हो जाएगा तो मैरास्मस हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 87 है आपके सामने, पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Pellagra disease is caused by deficiency which vitamin? तो सही जवाब होगा आपका नियासिन, ठीक है, नियासिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88 आपके सामने, मैक्सोएडेमा रोग किसकी कमी से होता है? Myxoedema disease is caused by the deficiency of that is hormone की कमी से आपको मैक्सोएडिमा डिसीज हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, खेल ही जीवन है सिद्धांत किसने दिया? Who gave play life, play is life theory किसने दिया? ये दिया आपका जॉन डीवी ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 90, इनमें से किसने खेल के अभ्यास सिद्धांत को विकसित किया? Who has developed the practice theory of play?
क्वेश्चन नंबर 90 का सही आंसर क्या होगा? कॉल ग्रोस ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91 आपके सामने दोस्तों, निम्न में से कौन सी क्रिया को वित्तीय प्रबंधन में शामिल किया जा सकता है? Which activity include the financial management that is guidance, ठीक है, निर्देशन सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला क्वेश्चन 92 आपसे कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन का सिद्धांत नहीं है? Which one of the following is not the principle of organisation that is प्राधिकरण की अवहेलना, ठीक है, आउटस्ट्रिप द अथॉरिटी, ये आपका क्या हो जाएगा? एक संगठन का सिद्धांत नहीं होता है, ठीक है। बाकी आपका शक्ति का प्रयोजन, उचित संचार और विकेंद्रीकरण ये आपके संगठन के सिद्धांत होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 93 आपका, भूमि संबंधी साहसिक गतिविधियां हैं, लैंड रिलेटेड एडवेंचरस एक्टिविटीज़, इसमें से कौन सी हो जाएंगी दोस्तों? ट्रैकिंग कहलाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 94 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा क्लासिकल प्ले थ्योरी है? Which one of the following is the classical play theory, that is option two is the correct answer. अधिशेष ऊर्जा सिद्धांत यानी कि सरप्लस एनर्जी थ्योरी आपकी क्या कहलाती है? क्लासिकल प्ले थ्योरी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 95 आपके सामने दोस्तों, मैच ऑफ द फॉलोइंग करना है हमको, ठीक है। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में देखेंगे हार्नेस, हार्नेस क्या है? रॉक कॉम्बलिंग क्लाइंबिंग में यूज़ होने वाला एक अपरेटस होता है, ठीक है। क्रैम्पोन्स, क्रैम्पोन्स जो होता है वो आपका पर्वतारोहण को कहा जाता है। फिर ट्रैकिंग, ट्रैकिंग की बात करें तो हाई एल्टीट्यूड पे की जाती है आपकी, और फिर बैक पैकिंग आपकी कैंपिंग के अंदर बैग को पैक करते हैं, ठीक है। Option four is the correct answer. Now question number 96 आपके सामने, योगासन की परिभाषा स्थिर सुखम आसनम किस ग्रंथ से ली गई है? डेफिनेशन ऑफ योगासनम स्थिरम सुखम आसनम derived from which book? तो वो किताब है दोस्तों हठ योग प्रदीपिका, ठीक है, हठ योग प्रदीपिका से ली गई। क्वेश्चन नंबर 97 है आपके सामने, आ, मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान स्थित है। Morarji Desai National Institute of Yoga is situated at, कहाँ स्थित है दोस्तों? तो वो स्थित है आपकी नई दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98 आपके सामने दोस्तों, पतंजलि योग दर्शन में सूत्रों की संख्या कितनी? What is the number of sutras in Patanjali Yoga Darshan? तो कितने सूत्र हैं टोटल? नाइन वन नाइन्टी फाइव, ठीक है। Option three is the correct answer. Question number 99 आपके सामने दोस्तों, पतंजलि के अनुसार प्राणायामों की संख्या है 4, 6, 8 या 12। कितनी संख्या है? 4। पतंजलि के अनुसार जो प्राणायाम की संख्या है वो कितनी है दोस्तों? 4 है, 4 है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 100 आपके सामने दोस्तों, इनमें से कौन अत्यरंग योग नहीं है? Which one of the following is not अंतरंग योगा? तो वो आपका प्राणायाम अंतरंग योगा में नहीं आता, बाकी आपका धार, धारणा, समाधि, ध्यान ये सब अंतरंग योगा में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101 है आपके सामने, निम्नलिखित में कौन सत्कर्म का सत्व नहीं है? Which one of the following is the elements of karma? सत्कर्म का तत्व है पूछा है, तो वो कौन सा है दोस्तों? वो आपका वस्ती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102 आपके सामने दोस्तों, इसमें मैच ऑफ द फॉलोइंग करना है, आसन से संबंधित क्वेश्चन है हमारा, तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों देख लेते हैं क्या। ताड़ आसन जो है वो आपका खरगोश मुद्रा में आता है, ठीक है। फिर वहीं पर बात करेंगे, एक सेकेंड, ताड़ आसन आपका पर्वत मुद्रा में आएगा, ठीक है।
हाँ नहीं सही है, खरगोश मुद्रा ही सही था। इधर देख लेते हैं, ताड़ासन आपका जो आएगा दोस्तों वो हेयर पोज में आएगा, ठीक है, हेयर पोज, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टू, हाँ ठीक है, हेयर पोज में आएगा। फिर इसके बाद आपका है शशांकासन, तो शशांकासन आपका हो जाएगा दोस्तों, शशांकासन आपका आएगा ये पर्वत मुद्रा में आएगा, ठीक है, शशांकासन आपका आएगा पर्वत मुद्रा में, ठीक। और फिर आपका यौगिक चक्र जो होगा वो आपका आ जाएगा ध्यान आसन में, और सिद्धासन आपका आएगा ब्रह्मनाड़ी में, ठीक है। Option two is the correct answer. अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड थ्री आपके सामने है। इनमें से कौन सा प्राणायाम का हिस्सा है? पूरक, अपान, उज्जयी और आयाम। Which one of the, which one of these part of pranayama? तो ऑप्शन वन पूरक जो है प्राणायाम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड फोर आपके सामने, इनमें से कौन सा आसन श्रोणी क्षेत्र की मांसपेशी को टोन करने में मदद करता है? Which of these asana helps the muscles of the pelvic region? तो हंड्रेड फोर का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका शशांकासन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड सिक्स आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम का भाग नहीं है? Which one of the following is not a part of नियम? तो वो होगा आपका दोस्तों ब्रह्मचर्य नियम का पार्ट नहीं है। बाकी स्वाध्याय, ईश, ईश्वर, प्राणिधान और संतोष ये आपके स्वाध्याय का भाग है, लेकिन ब्रह्मचर्य आपका स्वाध्याय नियम का भाग नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड सिक्स आपके सामने, इनमें से कौन सा विश्राम का हिस्सा, विश्राम आसन का हिस्सा है? Which one of these is the part of relaxative asana? तो वो होगा आपका मकरासन, ठीक है, मकरासन होगा आपका विश्राम आसन का एक हिस्सा है। अगला क्वेश्चन हंड्रेड सेवन आपके सामने, अनुपयुक्त का चयन करें, चूज द इनकरेक्ट वन. कौन सा गलत मैच है वो हमें चयन करना है, तो वो है आपका समाधि। किसी वस्तु पर एकाग्रता, समाधि किसी वस्तु पर एकाग्रता नहीं होती। यम आत्मनियंत्रण होता है, आसन आपका शारीरिक मुद्रा में आता है, प्राणायाम आपका प्राण नियंत्रण में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड एट है, किस ओलंपिक में डोपिंग के विरुद्ध शपथ पहली बार दिलाई गई थी दोस्तों? In which Olympic was the oath against doping taken for the first time? तो क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन टू सिडनी ओलंपिक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड नाइन है आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है दोस्तों, तो वो है आपका कौन सा ऑप्शन टू, ठीक है। ज्ञान अधिग्रहण, विश्लेषण, अनुप्रयोग और मूल्यांकन संज्ञात्मक उद्देश्यों का केंद्र बिंदु है। Option two is the correct answer. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड टेन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which one of the following statement is correct? ठीक है, कौन सा करेक्ट है? तो ऑप्शन वन एंडोमॉर्फ शरीर का मोटा मोटापा का घटक है, ठीक है। बाकी प्रमुख मांसलता एंडोमॉर्फ में विशेषता ये गलत होगा, ये भी गलत होगा। एंडोमॉर्फ में दुबलापन का घटक ये भी गलत होगा। एंडोफॉर्म एक मोटी मांसपेशियों की ढकी हुई बड़ी हड्डियाँ प्रमुख होती तक गलत है। एंडोमॉर्फ क्या है? Endomorph is the fatness component of the body, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111 आपके सामने, व्यायाम के बाद पुनः प्राप्ति के दौरान अतिरिक्त प्राणवायु का उपभोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? Amount of extra oxygen consume during the recovery after exercise that is called oxygen ऋण, यानी कि ऑक्सीजन डेप्ट दोस्तों, ठीक है। ऑक्सीजन ऋण या ऑक्सीजन डेप्ट कहलाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 112 आपके सामने है। 112 आपसे कह रहा है कि किसने कहा कि शारीरिक क्रियाओं पर केंद्रित, शारीरिक क्रियाओं पर केंद्रित अनुभवों द्वारा जो परिवर्तन मानव में आते हैं वे ही शारीरिक शिक्षा कहलाते हैं, ठीक है। तो उसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? ये होगा आपका कैसिडी ने कहा था इस शब्द को, ठीक है, कि शारीरिक क्रियाओं पर केंद्रित अनुभव द्वारा जो परिवर्तन मानव में आते हैं वो शारीरिक शिक्षा कहलाते हैं। किसने कहा? कैसिडी ने कहा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 113 आपके सामने, क्रैशमर द्वारा कौन सा शारीरिक प्रकार नहीं दिया गया? Which body type is has not been given by Kretschmer's? तो ये होगा आपका ऑप्शन 4, ठीक है, फ्लैगमेटिक। फ्लैगमेटिक इन्होंने नहीं दिया था, बाकी पाइकनिक, डिस्प्लास्टिक और एस एथलेटिक ये तीनों ही इन्होंने दिए हैं बॉडी टाइप्स के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 114 आपके सामने, हमें यहाँ पर मैच करना है, ठीक है। तो 114 का जो होगा option 3 is the correct answer हो जाएगा, ठीक है। पहले का दूसरा आदर्शवाद क्या कहलाएगा? आदर्शवाद आपका कहलाएगा मन व्यक्ति के अस्तित्व का केंद्र है। प्रयोजनवाद क्या कहलाएगा? प्रयोजनवाद आपका कहलाएगा दोस्तों मानवीय अनुभव वास्तविकता की अवधारणा में परिवर्तन के कारण बनते हैं। और यथार्थवाद आपका धर्म और दर्शन सह अस्तित्व में है और <clears throat> प्रकृतिवाद आपका व्यक्ति समाज से अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 115, 115वां क्वेश्चन आपसे कह रहा है अस्तित्ववाद का सिद्धांत किसने दिया था, ठीक है। Which one is not a skill related, sorry एक मिनट, ये क्वेश्चन है, who gave the theory of existentialism, प्रकृति अस्तित्ववाद का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? तो वो दिया था आपका किर्केगार्ड, नीत्शे और सार्त्र ने, ठीक है। किर्केगार्ड, नीत्शे और सार्ट्रे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116 आपके सामने, निम्न में कौन सा कौशल संबंधी फिटनेस घटक नहीं है? Which one is not the skill related fitness component, that is लचीलापन, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी आपका क्या है? स्किल रिलेटेड फिटनेस कंपोनेंट नहीं है। एजिलिटी, बैलेंस और पावर आपकी स्किल रिलेटेड फिटनेस कंपोनेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 117 आपके सामने, uh, इसमें भी मैच करना है हमको, ठीक है। <clears throat> मैच तो फॉलोइंग करना है। तो पहला आपका दे रहा है aerobic activity. So aerobic activity जो होगी वो होगी आपका melody in swimming. Anaerobic activity की बात करें तो ये होगा आपका लेस देन 80 मीटर स्प्रिंट, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो ये होगा आपका पैसिव स्ट्रेचिंग और स्ट्रेंथ एक्टिविटी वेट ट्रेनिंग, ठीक है। Option 1 is the correct answer. Next question की बात करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 118 आपके सामने, और 118वां क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, कौन सी शारीरिक क्रिया, ठीक है, कौन सी शारीरिक क्रिया प्रणाली का सीधा संबंध शारीरिक क्षमता और इसके तत्वों से नहीं है? The system which is not directly related to physical fitness and its components are. तो ये होगा आपका दोस्तों एंडोक्राइन सिस्टम, जो हमारी अंतःस्रावी प्रणाली है वो शारीरिक क्रिया प्रणाली का सीधा संबंध शारीरिक क्षमता और इसके तत्वों से नहीं होता। बाकी कंकाल तंत्र, मांसपेशी तंत्र, परिसंचरण तंत्र जो होते हैं वो शारीरिक क्षमता, <clears throat> इनका जो संबंध होता है ना वो डायरेक्ट शारीरिक क्षमता क्षमता और इसके तत्वों से होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119 आपके सामने, सन 1814 में Royal Central Institute of Gymnastic किसने खोला था? In 1814 the Royal Institute Royal Central Institute of Gymnastic was opened by Per Henrik Ling. Okay, next question number 120 आपके सामने दोस्तों, प्राचीन ओलंपिक खेलों में पैलेस्ट्रा जगह वह स्थान था, कौन सा स्थान था? In the ancient Olympic Games palaestra was place used for खिलाड़ियों की तैयारी का घर कहा जाता था, dressing room of athletes. Okay, next question number 121, अनुबंधित अनुक्रिया के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? Who who was the propounder of conditions response theory? तो वो थे आपके पावलोव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 122 आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व का वह भाग है जो माता पिता द्वारा संप्रेषित समाज के नैतिक मानकों द्वारा निर्मित होता है? Which one of the following is the part of personality that is shaped by the moral standard of society as transmitted by parents? तो वह है सुपर ईगो। ठीक है, सुपर ईगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123 आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which one of the following is statement is correct? तो आपका चौथा कथन इसका सही होगा, कैरियर का चुनाव एक निर्णय लेने की प्रक्रिया है दोस्तों। ठीक है, choosing a career is a decision making power. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 124 आपके सामने, जो कथन सही है उसे चिन्हित कीजिए। Which one of the following statement is correct? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वन सही हो जाएगा आपका। मानव शरीर में गुरुत्वाकर्षण के केंद्र का स्थान किसी भी क्षण संतुलित संतुलन की स्थिति निर्धारित करने में मदद करता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 125, जब शरीर का कोई अंग शरीर की मध्य रेखा की ओर बढ़ता है तो निम्नलिखित में से कौन सी गति शामिल होती है? Which one of the following movement is involve when body parts moves towards the mid line of the body? So option two is the correct answer, ये अडक्शन कहलाएगा दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 126 आपके सामने, गोला फेंकने के लिए अनुकूलन प्रक्षेण कोण होना कौन सा होना चाहिए? The optimum projection angle of shot putter should be 45 degree से कम होना चाहिए उसका। ठीक है, अगला क्वेश्चन 127 127, मानव गति विज्ञान के जनक कौन है? Who is the father of kinesiology? तो father of kinesiology is Aristotle यानी कि अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन 128, वह उत्तोलक जिसमें आधार, वजन तथा बल बीच में होता है। The lever in which the fulcrum is located between the weight and force, कौन से क्लास का लीवर कहलाएगा? वो आपका कहलाएगा फर्स्ट क्लास लीवर, प्रथम श्रेणी उत्तोलक कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 129 आपके सामने, कौन सा लिगामेंट इंजरी से संबंधित है, ठीक है, which is related to ligament injury, तो वो आपका होगा मोच यानी कि स्प्रेन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 130 आपके सामने दोस्तों, फ्लैट फुट यानी चपटे तलवे का कारण कौन सी विकृति होती है, which deformity occurs due to flat foot, वो होती है आपकी जेनु वेलगम, ठीक है, उसका एक साइंटिफिक नेम है। तो ये थे दोस्तों आपके 260 क्वेश्चन जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिवीजन के लिए, bpsc exam के लिए। मेरी बात मानना, इस एक सौ दो सौ साठ क्वेश्चंस को एक बार कायदे से दो बार तीन बार रिवाइज कर लेना, ठीक है, वीडियो को फास्ट करके पढ़ लेना ईयरफोन लगाकर। लेकिन वाकई बता रहा हूँ, इसमें से 60 से 70% क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे दोस्तों, बिल्कुल मिलेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल भी इग्नोर मत करना और साथ ही अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर करो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ ही चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर बेल आइकन दबाना, क्योंकि भविष्य में आने वाले exams के लिए ना मैं ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो चलती है, चलिए मिलते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, EMRS वाले इस वीडियो को बहुत ही कायदे से अपनी प्रैक्टिस कर लेना, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है ये महामैराथन, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम, फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद। bpsc वालों के लिए बहुत ढेर सारा best of luck, good luck, आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा हो।